प्लांट की ग्रोथ को और डेवलपमेंट को सपोर्ट करने के लिए हमारे प्लांट्स में कुछ स्पेशल हार्मोन्स होते हैं। ये हार्मोन्स का सिक्रीशन और प्रोडक्शन दोनों ही प्लांट के अंदर होता है। इन हार्मोन्स को हम बोलते हैं फाइटो हार्मोन्स। इवन ये हमारे प्लांट के ग्रोथ रेगुलेटर्स के नाम से भी जाने जाते हैं। देखिए, बहुत अलग-अलग डिस्कवरीज हुई हैं, जिन डिस्कवरीज के बाद इन हार्मोन्स के फंक्शनिंग के बारे में हम जान पाए हैं। जैसे एक सपोज एक हार्मोन है auxin, तो auxin की डिस्कवरी एक्सीडेंटल है, जिबरलिक एसिड उनकी डिस्कवरी एक्सीडेंटल है। तो ये सारी डिस्कवरीज हम वन बाय वन एक एक हार्मोन के साथ एसोसिएट करके पढ़ेंगे। जैसे जैसे हम हार्मोन्स के बारे में डिस्कशन आगे बढ़ाएंगे, वैसे वैसे हार्मोन से रिलेटेड डिस्कवरीज हमें देखना है। इसीलिए देखना है क्योंकि नीट में ये थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट पार्ट है, right? Although straightforward ये कॉन्सेप्ट्स नहीं है, but still we need to look about that. So let us talk about plant growth regulators, which are also referred as phytohormones commonly. हम इन्हें फाइटोहॉर्मोन्स के नाम से जानते हैं, जहाँ पे फाइटो इस टर्म का मतलब है प्लांट्स, राइट? तो प्लांट्स के हार्मोन्स को हम फाइटोहॉर्मोन्स का नाम देते हैं। ये प्लांट के हार्मोन्स क्योंकि प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करते हैं, इसलिए we call them as growth regulators as well. हम इन्हें ग्रोथ रेगुलेटर्स के नाम से भी जानते हैं। इन ग्रोथ रेगुलेटर्स को हमने दो कैटेगरीज में, दो मेजर कैटेगरीज में क्लासिफाई किया है। एक ग्रोथ प्रमोटर हो सकता है जो ग्रोथ को बढ़ाने का काम करेगा, और एक जो है वो ग्रोथ रिटार्डर हो सकता है जो ग्रोथ को स्टॉप करने का काम करेगा, right? So one could be growth promoter and another could be growth retarder, जो ग्रोथ को स्टॉप करेगा, कम करेगा। देखिए, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। आप ऐसा ना समझें कि जो प्रमोट कर रहा है वो बहुत अच्छा हार्मोन है और जो नहीं प्रमोट कर रहा है it's a negative hormone. No, जो नहीं प्रमोट कर रहा है वो ऐसे समय के लिए हमारे प्लांट को बचा कर रखने की कोशिश कर रहा है जब हमारा प्लांट किसी ऐसी सिचुएशन में होगा जहाँ पे उसे स्केर्सिटी है, चाहे पानी की कह लीजिए, चाहे मिनरल्स की कह लीजिए। मतलब जब प्लांट स्ट्रेस में होगा तो ग्रोथ रिटार्डर हार्मोन्स काम करना शुरू करेंगे ताकि प्लांट को बचा कर रखा जा सके, उसके रिसोर्सेज को वेस्ट ना होने दिया जाए, राइट? ग्रोथ प्रमोटर, हम इन सब के बारे में अभी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो जस्ट एक इंट्रोडक्शन है इसलिए मैं आपको ब्रीफली बता रही हूँ। ग्रोथ प्रमोटर में हमारे पास है auxin, cytokinins and gibberellic acids.
So we have these as growth promoters. And growth retarder में मेरे पास जो हार्मोन है that is abscisic acid, we call it as ABA, abbreviated form ABA है। And then there is a hormone which is called as ethylene, जो कि एक गैशियस हार्मोन है। ये इथाइलिन ग्रोथ प्रमोटर भी माना जाता है और ग्रोथ रिटार्डर भी माना जाता है, राइट। तो हमारे पास ऐसे अलग-अलग कैटेगरीज है, कौन सा हार्मोन किस कैटेगरी में, इसके बारे में फिर से बात करेंगे। मैं सबसे पहले एक हार्मोन की डिस्कवरी से शुरू कर रही हूँ, which is one of the most important hormone called as auxin, जो कि एक ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है। हम इसके फंक्शन के बारे में थोड़ी देर से डिस्कस करेंगे। Let us right now talk about discovery of auxin. हर पांच ग्रुप जो हमारे जो पांच मेजर हार्मोन्स हैं जिन्हें हमने दो कैटेगरीज में क्लासिफाई किया है, इनकी डिस्कवरीज एक्सीडेंटल है। सबसे पहले ये फादर और सन ने जो की हुई डिस्कवरी है उसके बारे में बात कर रहे हैं, which is auxin. Charles Darwin and Francis Darwin, ये दोनों एक समय पे फोटोपीरियोडिज्म पे काम कर रहे थे। फोटोपीरियोडिज्म एक अलग फिनोमिनन है जहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी से प्लांट के फ्लावर्स और फ्रूट्स के फॉर्मेशन को हम डिस्कस करते हैं, राइट। तो ये जो, अ, डार्विन थे, दोनों डार्विन, ये मिलकर फोटोपीरियोडिज्म पे काम कर रहे थे और वहाँ इन्होंने ऐसा ऑब्जर्व किया कि जो auxin हार्मोन है ये लाइट की इंटेंसिटी से इसका सिक्रीशन रिलेटेड है। जिस जगह पे लाइट फॉल हो रही है उस जगह पे आपको auxin नहीं दिखने वाला है। देखिए auxin जो है it's a growth promoting hormone which is basically being produced at the shoot tip and root tip. अगर मैं कहूँ कि सबसे ज़्यादा नंबर मुझे auxin का कहाँ मिलेगा तो वो मिलेगा शूट टिप पे। मतलब इस स्टेम के जो टॉप मोस्ट पोर्शन है, जो एपेक्स है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा मुझे किसका कॉन्सेंट्रेशन मिलने वाला है, auxin का। तो अगर auxin को आइसोलेट करना है तो आप कहाँ से करेंगे, शूट टिप से। ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। इसी तरह auxin रूट की टिप्स में भी प्रेजेंट होता है, वहाँ ये रूट्स की ग्रोथ को इंड्यूस करता है और यहाँ पे ये शूट्स की ग्रोथ को इंड्यूस कर रहा है, राइट। अब ये अगर मेरा स्टेम का टिप है, this is stem tip, इस स्टेम टिप के ऊपर जब एक यूनिलैटरल लाइट पड़ना शुरू हो जाए, सपोज लाइट का सोर्स यहाँ पे ये है, राइट, लाइट के सोर्स को जिस डायरेक्शन में आपने रखा है उसी डायरेक्शन में आपका प्लांट का जो पार्ट है, जो टिप है, वो बेंड हो जाएगा। देखिए आप बेंडिंग मूवमेंट देख सकते हैं। इसका एक रीज़न है, auxin हमेशा शेडर पोर्शन पे ज़्यादा एक्यूमुलेट हो जाता है, लाइट सेंसिटिव है, तो इसीलिए जिस डायरेक्शन में लाइट आ रही है वहाँ पे auxin का कॉन्सेंट्रेशन कंपैरेटिवली कम है। सो यहाँ auxin का कॉन्सेंट्रेशन लो है और यहाँ पे auxin का कॉन्सेंट्रेशन कंपैरेटिवली हाई है।
राइट। तो डेफिनेटली जिस जगह पे auxin का कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा सा ज़्यादा है बच्चों, वहाँ पे सेल्स की लंबाई थोड़ी ज़्यादा बढ़ जानी है और इसीलिए बेंडिंग में वो हिस्सा आपको ज़्यादा मदद करेगा या बेंडिंग मूवमेंट शो करने के लिए वो केपेबल है। So this side grows little longer than this particular side. अगर ये ए है, ये बी है, तो I can say that the portion A और the side A can grow little longer than B. Okay, अब देखिए एक्सपेरिमेंट क्या किया गया। भाई ये तो हमने बेंडिंग मूवमेंट्स फोटोपीरियोडिज्म के टाइम पे auxin के कारण देखे, लेकिन अब इसे जस्टिफाई करने के लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया गया। इस शूट टिप को डी कैपेसिटेट किया, कैपेसिटेट किया गया, मतलब इसका जो कैप है, इसके कैप को हमने रिमूव कर दिया, कट कर दिया, इसका जो टॉप पोर्शन है उसे हमने कप, अ, कट कर दिया। आपने इसे कट करने के बाद इसके ऊपर एक दूसरी कैप लगा दी और उस कैप के अंदर auxin एक्यूमुलेटेड था, राइट। हमने कुछ नहीं किया है, हमें पता था कि जो टिप है उस टिप में auxin एक्यूमुलेटेड है, उस टिप को हमने कट कर लिया और उसके बाद हमने ये जो स्टेम थी इस स्टेम पे एक अगार पीस रख दिया जिसके अंदर auxin प्रेजेंट था। डिफरेंस समझिएगा, अगर मैं डिफरेंस आपको दिखाऊं यहाँ पर तो दो चीज़ें आपको बहुत क्लियरली ऑब्जर्व करते आ रही होंगी। जिस समय टिप रिमूव, जिस ऐसा स्टेम जिसका टिप रिमूव्ड है मतलब बी, इसके ऊपर जब यूनिलैटरल लाइट का फॉल हुआ तो इसने कोई भी बेंडिंग मूवमेंट शो नहीं किया, इजंट it. लेकिन जब इसके ऊपर एक अगार पीस रखा जिसके अंदर auxin एक्यूमुलेटेड था, हमने auxin को कलेक्ट करा हुआ था और इसको हमने उस टिप के ऊपर रख दिया, तो अब देखिए अब जब यूनिलैटरल लाइट इसके ऊपर पड़ रही है तो यहाँ पे बेंडिंग शुरू हो गया, इजंट it. मतलब एक नॉर्मल स्टेम में तो रेगुलरली बेंडिंग होती रहती है क्योंकि टिप पे auxin प्रोड्यूस होता रहता है, लेकिन अगर टिप रिमूव कर दें तो बेंडिंग मूवमेंट नहीं होगा। पर अगर उसी टिप के ऊपर आप auxin का सोर्स रख दें तो बेंडिंग मूवमेंट होगा। ये एक्सपेरिमेंट चार्ल्स डार्विन ने किया था और फ्रांसिस डार्विन ने किया था। इसके बाद कुछ एक्सपेरिमेंट्स हुए जो वेंट ने किए थे। वेंट ने सेम एक्सपेरिमेंट्स ओट पे किए थे, right, which is a cereal, which is a grain. हम उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। So this was the first experiment which was use to demonstrate the location of auxin plus, uh, brief में फंक्शन ऑफ auxin, राइट। क्योंकि इस एक्सपेरिमेंट से फंक्शन तो नहीं क्लियर हो रहा है कि वो हमारे प्लांट में और क्या मल्टीपल रोल्स प्ले करता है, लेकिन इतना ज़रूर क्लियर हो रहा है कि प्लांट की हाइट बढ़ाने का एक फंक्शन ये ज़रूर यहाँ प्ले करता हुआ दिख रहा है, प्लस लाइट सोर्स की तरफ बेंड होना, ये एक्टिविटी भी ये यहाँ पे शो कर रहा है।
हम auxin को और डिटेल में देखना चाह रहे हैं, उसके पहले हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स किसी भी ग्रोथ रेगुलेटर्स के देखेंगे। ये कुछ भी नहीं है, these are nothing but just chemical compounds, simple होते हैं। इनका साइज जो है वो कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, लेकिन अदरवाइज कंपेयर करें दूसरे मॉलिक्यूल्स से तो इनका जो कॉम्पोजिशन है that is little simple. इनका मॉलिक्यूलर वेट भी कम होता है। मॉलिक्यूलर वेट कम होने का रीज़न ये है कि आप इसे बहुत आसानी से ट्रैवल करवा सकते हो, राइट right? अगर ये प्लांट में सर्कुलेट करना है तो प्लांट में सर्कुलेशन के लिए इसका मॉलिक्यूलर वेट काफ़ी कम होना चाहिए। ये कंपाउंड्स जो हैं ये कुछ अलग-अलग केमिकल्स से बने हुए हैं। कोई भी एक केमिकल इनका प्रीकर्सर हो सकता है। We call it as precursor. Precursor का मतलब है जो इनएक्टिव फॉर्म है और इससे आप कोई एक्टिव फॉर्म बना सकते हैं। हमारी बॉडी में जितने भी बायोमोलिक्यूल्स हैं, इन सभी बायोमोलिक्यूल्स के एक्टिव वर्जन्स जो हैं वो फंक्शन प्ले करते हैं और इनएक्टिव फॉर्म में वो हमारे पास प्रेजेंट होते हैं। तो सपोज अगर कोई एक हार्मोन है which is called as indole acetic acid, तो, अ, ये इंडोल एसिटिक एसिड मतलब हमारा auxin ही है बेसिकली। auxin अगर है तो इसका प्रीकर्सर क्या हुआ? इंडोल, राइट। इसके अलावा हमारे पास कुछ प्रीकर्सर्स हैं जैसे एडेनाइन डेरिवेटिव्स हैं। Adenine derivatives kinetin hormone prepare करने के लिए हैं। कैरोटिनॉइड्स एब्सिसिक एसिड प्रिपेयर करने के लिए हैं। ये वही कैरोटिनॉइड्स हैं जो कि प्लांट्स में पिगमेंट्स के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, राइट। एसेंशियल और compulsory pigments and non essential pigments. तो नॉन एसेंशियल की कैटेगरी में ये आते हैं। नॉन एसेंशियल किसके कंटेक्स्ट में? फोटोसिंथेसिस के कंटेक्स्ट में। अदरवाइज तो they are important. क्यों इंपॉर्टेंट है देख लीजिए, एब्सिसिक एसिड का फॉर्मेशन कैरोटिनॉइड्स की ही मदद से होने वाला है। टर्पीन्स जो हैं ये जिबरलिक एसिड का फॉर्मेशन करते हैं। सो, अगर किसी प्लांट को जिबरलिक एसिड्स प्रिपेयर करने हैं तो उसके पास टर्पीन्स होना ज़रूरी है। एकमात्र गैशियस हार्मोन हमारे पास है which is called as ethylene, right. ये फ्रूट राइपनिंग का काम करता है। इंडिविजुअली इसके functions we will talk about it later. अगर मैं कुछ पर्टिकुलर, अ, Plant Growth Regulators के बारे में बात करूं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये कुछ प्रमोटिंग एक्टिविटीज़ करते हैं। मतलब जब आपके प्लांट के पास सफिशिएंट न्यूट्रिशन है, मिनरल्स हैं, वाटर है, विटामिन्स हैं, हार्मोन्स हैं, तब हमारा प्लांट कुछ एक्टिव काम करता है और वो काम सारे उसके ग्रोथ से रिलेटेड होते हैं। जैसे सेल डिवीजन, सेल का बड़ा होना, इनलार्ज होना, इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक पैटर्न्स का फॉर्मेशन, मतलब इन्फ्लोरेसेंस वगैरह, उन सारी चीज़ों के लिए भी बात करी जाती है। Tropic growth, phototropism, geotropism, flower बनाएगा, फ्रूट बनाएगा, सीड बनाएगा, ये सारी एक्टिविटीज़ ग्रोथ प्रमोशन की होती हैं। इसमें फ्रूट की बात जब हमने कही है ना बेटा, तो फ्रूट बनना प्लस फ्रूट का साइज़ बड़ा होना, दोनों चीज़ें इंक्लूडेड हैं, राइट। तो ये ग्रोथ प्रमोटिंग एक्टिविटीज़ हैं, ये पॉजिटिव एक्टिविटीज़ हैं, इसीलिए इन हार्मोन्स को हम ग्रोथ प्रमोटर्स बोलते हैं। टोटल तीन हैं, auxin, gibberellins and cytokinins. Gibberellins को हम जिबरलिक एसिड भी बोलते हैं, right. Auxin is also called as a growth, major growth promoting hormone, क्योंकि सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन में अगर ये auxin आपको ग्रोथ करता हुआ दिखेगा तो ये शूट टिप में और रूट टिप में दिखेगा और वहीं से प्लांट की ग्रोथ एसोसिएटेड होती है, isn't it? So these are growth promoters. But एक अलग ग्रुप भी है which is called as growth retarder, मतलब कुछ ऐसे कंपाउंड्स हैं जो कि तब बनेंगे जब हमारे प्लांट को किसी भी तरीके का स्ट्रेस हो। ये स्ट्रेस बायोटिक हो सकता है, एबायोटिक हो सकता है। Mostly this is abiotic. Reason, जब भी टेम्परेचर वैरी करेगा, कम होगा या ज़्यादा होगा, पीएच चेंज होगा, कम होगा या ज़्यादा होगा, ह्यूमिडिटी कम होगी या ज़्यादा हो सकती है, इन सारे चेंजेस में या फिर इवन सनलाइट की अवेलेबिलिटी, ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं हमारे प्लांट्स में हार्मोन्स के सिंथेसिस को। इसी तरह बायोटिक में अगर किसी भी तरीके का पेस्ट या पैथोजन कोई भी अगर अटैक कर रहा है, तब भी हमारे प्लांट्स के पास ग्रोथ रेगुलेटर्स, प्रमोटर्स प्रिपेयर होंगे, राइट। ये अलग-अलग एक्टिविटीज़ प्लांट्स परफॉर्म करेंगे तब जब प्लांट खुद अपने अलग-अलग स्टेजेस में है। सपोज प्लांट अगर एक्टिव डिवीजन के फेज में है, इमेजिन कीजिए प्लांट अभी यंग है, तो यंग स्टेट में प्लांट की ग्रोथ ज़्यादा होनी चाहिए, और अगर ग्रोथ ज़्यादा होनी चाहिए तो डेफिनेटली ग्रोथ प्रमोटर लगेंगे आपको। लेकिन अगर प्लांट सेनेसेंस की तरफ है, एजिंग की तरफ है, senescence is what? Senescence is ageing, right? Ageing के बाद प्लांट जो है वो डाई आउट हो जाएगा। तो प्लांट्स की एक स्पेशलिटी है बेटा, इवन हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की एक स्पेशलिटी है कि अगर कोई भी सेल मरने वाला है तो हम कोशिश करते हैं उसे जितना कुछ खींच सकें, उससे जितना कुछ ले सकें, विड्रॉ कर सकें, राइट। तो जैसे किसी भी प्लांट की लीफ आपको नॉर्मली हरी दिखती है और जब वो टूट कर गिरने वाली है, पुरानी ओल्ड हो, हो चुकी है, तब वो येलो हो जाती है। ये पता है क्यों है? क्योंकि उसके पास येलो पिगमेंट के साथ साथ ग्रीन पिगमेंट भी था। आपने ग्रीन विड्रॉ कर लिया तो आपको दिखाई क्या देने लगा? येलो।
तो अभी भी जितनी लीफ आप अपने प्लांट्स के आसपास देखेंगे ना, इनमें सब में ग्रीन और येलो कलर दोनों प्रेजेंट हैं, पर डोमिनेंटली क्या दिख रहा है? Green colour. क्यों? क्योंकि लीफ क्या है? यंग। कब येलो दिखेगी? जब ये ओल्ड हो जाएगी, राइट? तो हम जब भी एब्सिशन की तरफ होते हैं, डोरमेंसी मतलब इनएक्टिव स्टेज की तरफ होते हैं, तब हमारे प्लांट्स के पास ऐसे हार्मोन्स प्रिपेयर होते हैं जो ग्रोथ रिटार्ड करते हैं, क्योंकि वैसे ही स्ट्रेस है, वैसे ही एनर्जी और रॉ मटेरियल्स की कमी है। ऐसे में अगर आप ग्रोथ करने की ठान लेंगे तो कितने रिसोर्सेस लगेंगे, राइट? सो ये अपने आप को बचाने की एक तरकीब है। जितने भी हार्मोन्स हैं, ये हार्मोन्स को हमने दो ही मेजर इन ग्रुप्स में क्लासिफाई किया है, लेकिन एक स्पेशल हार्मोन है मेरे पास जिसे मैं इन दोनों में नहीं रख सकती, लेकिन फिर भी अगर आप रखना चाहें तो ग्रोथ रिटार्डर में रख सकते हैं, that is ethylene, which is the only gaseous hormone. ये इनहिबिट करता है अलग-अलग एक्टिविटीज़ को। कौन सी एक्टिविटीज़ को कब इनहिबिट करता है that we will talk individually, क्योंकि इथाइलिन फ्रूट बनने के बाद सिक्रीट होता है। तो अभी हाल फिलहाल हम प्रमोटिंग फैक्टर्स की बात करेंगे, मतलब मैं शुरुआत कर रही हूँ अब auxin से। तो अगर ऑक्सीन्स की बात मैं करूँ तो auxin जो है एक्सीडेंटल डिस्कवरी थी, वैसे तो पहले ही हम डिस्कस कर चुके हैं। इसका मतलब होता है ग्रो, मतलब ये प्लांट की प्राइमरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। So auxin is responsible for primary growth of the plant. ये हार्मोन सबसे पहले ह्यूमन यूरिन से आइसोलेट हुआ था। अब ये बहुत स्ट्रेंज फैक्ट है, प्लांट हार्मोन है, ह्यूमन में क्या कर रहा है, लेकिन ह्यूमन यूरिन में से इस हार्मोन को हमने सबसे पहली बार आइसोलेट किया था और वो था पेशेंट पेलाग्रा का। पेलाग्रा नायासिन की डेफिशिएंसी से होने वाली डिसीज़ है, राइट right? इस पेशेंट की यूरिन में सबसे पहली बार ये हार्मोन आइसोलेट हुआ था। उसके बाद हमने देखा हमारी बॉडी में भी कई जगह पे auxin का आइसोलेशन है, which is something very strange because it is a plant hormone, right. तो इसका सबसे ये, ये डिस्कवरी याद रखेंगे आप, क्योंकि ये नीट में बाकायदा पूछा हुआ क्वेश्चन है, एनसीईआरटी भी मेंशन करती है। This was the hormone which was isolated for the first time in human urine. Discovery accidental थी, कौन सी प्रोसेस के थ्रू हम डिस्कवर कर पाए, जान पाए इस हार्मोन के बारे में, फोटोपीरियोडिज्म के टाइम पे, राइट। अब ये जो auxin है, ये auxin actually indole acetic acid इसे हम बोलते हैं, क्योंकि ये auxin इंडोल्स, इंडोल का डेरिवेटिव है, तो इंडोल से बनाया हुआ कंपाउंड है, इसीलिए हम basically auxin indole acetic acid को बोलते हैं और हमने यही नाम पिक कर लिया है, ठीक है। ये दो कैटेगरीज में क्लासिफाइड है, one would be natural auxin and another would be synthetic auxin.
सिंथेटिक ऑक्सीन्स का मतलब है जो हमने प्रिपेयर किए हैं, क्योंकि हमें इनका केमिकल कॉम्पोजिशन पता है। मुझे पता है कि auxin को बनाने के लिए मुझे इंडोल लगेगा, ठीक है, तो मैं इंडोल एसिटिक एसिड यूज़ कर सकती हूँ, इंडोल ब्यूटेरिक एसिड भी यूज़ कर सकती हूँ, which is abbreviated as I B A. Indole acetic acid is abbreviated as I A A, right. Auxin बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, प्लांट्स के लिए तो है ही, लेकिन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे ये point. I B A and I A A both these are the derivatives और rather both of them they can prepare auxin, और नाम भी हमने auxin को इन्हीं के बेसिस पे दिया है। ये प्लांट के दो हिस्सों में आपको ये भी याद रखना पड़ेगा कि इसकी स्पेसिफिक लोकेशन क्या है। मुझे अगर प्लांट में ढूंढना हो कि ये हार्मोन कहाँ है तो मैं कहाँ ढूंढूंगी? मैं रूट के एपेक्स पे और शूट के एपेक्स पे दोनों जगह में इस प्लांट को सर्च कर सकती हूँ। मुझे सबसे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन में मिलेगा शूट एपेक्स पे, मिल तो रूट में भी जाएगा, लेकिन दोनों को कंपेयर करूँगी तो सबसे ज़्यादा कहाँ मुझे मिलेगा? रू-, अ, सॉरी, शूट्स में मिले, मिलेगा। नेचुरल auxin, जो auxin नेचुरली ही अवेलेबल हैं और प्लांट से ही डिराइव किए जाते हैं, उन्हें हम बोलते हैं नेचुरल ऑक्सीन्स। ये दो टाइप के हैं, as we discussed, indole acetic acid and indole butyric acid. This is I B A, indole butyric acid. ये एनसीईआरटी में क्लासिफिकेशन मेंशन है जो आपको ध्यान रखना है। सिंथेटिक ऑक्सीन्स की बात अगर करें तो ये synthetic acid, uh, sorry, synthetic auxins जो है ये naphthalene acetic acid which is N A A and two four D, two comma four dichlorophenoxy acetic acid, full form थोड़ा बड़ा है बट याद रखना पड़ेगा, two four D and N A A, both of them they are artificial, sorry synthetic auxins. क्यों सिंथेटिक बोल रहे हैं? क्योंकि हमने इन्हें प्रिपेयर किया है। नेचुरल क्यों बोला? क्योंकि प्लांट की ही बॉडी से आइसोलेट हुआ है। अब देखिए, हमने अगर इसे आर्टिफिशियली प्रिपेयर किया है, मतलब इसके कुछ ना कुछ एग्रीकल्चरल और हॉर्टिकल्चरल एप्लीकेशंस हैं। एग्रीकल्चरल तो आप समझते हैं, नॉर्मल जो खेती होती है। हॉर्टिकल्चरल में, सॉरी, हॉर्टिकल्चर में हम ऑर्नामेंटल प्लांट्स को कल्टीवेट करते हैं। ऐसे प्लांट्स जो या तो आपको फ्लावर दे रहे हैं या डेकोरेटिव पर्पस में घरों में लगाए जा रहे हैं। तो ये ऑक्सीन्स को हम एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में यूज़ करते हैं। प्लस सपोज आप टिश्यू कल्चर कर रहे हैं, एक एक का फंक्शन समझिएगा। आप जब फंक्शन समझ लेंगे, पूरा मैकेनिज्म समझ लेंगे, तो आपको ब्रीफ में auxin के फंक्शंस यूँ ही याद रह जाने हैं। तो टिश्यू कल्चर आप कर रहे हैं, टिश्यू कल्चर में आपने एक छोटा सा एक्सप्लांट उठाया, और उस एक्सप्लांट को हमने किस पे रख दिया, इस न्यूट्रिएंट मीडियम पे रख दिया। ये मेरा न्यूट्रिएंट मीडियम है। इस न्यूट्रिएंट मीडियम पे मैंने एक टिश्यू रखा है which is called as explant. इस एक्सप्लांट को रखने के बाद अब जब मुझे इसका वेजिटेटिव प्रोपगेशन करवाना है, here I can use the term micro propagation as well, क्योंकि छोटे से टिश्यू को आप एम्पलीफाई कर रहे हो ना, तो we can call it as micro propagation also. तो जब आप इस टिश्यू को एम्पलीफाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर चाहेंगे कि वो रूट बनाना शुरू करें, शूट बनाना शुरू करें। ऑल्दो रूट और शूट दोनों बनाने के लिए हमें auxin साइटोकाइनिन का एक स्पेसिफिक मिक्सचर चाहिए, हम दोनों को रैंडमली नहीं यूज़ कर सकते। We need a specific mixture of auxin and cytokinins, एक रेशो चाहिए, राइट right? तो जब भी हम रूट्स बनाएंगे, शूट्स बनाएंगे, तो ए ऑब्लिक सी का ratio you need to fix. More auxin shoot induce करेगा, मोर साइटोकिनिन्स रूट इंड्यूस करेगा। दोनों ही डालेंगे, लेकिन auxin का कॉन्सेंट्रेशन जब ज़्यादा कर देंगे तो स्टेम्स बन जाएंगी, शूट बन जाएंगी, और जब आप साइटोकिनिन का रेशो ज़्यादा कर देंगे तो रूट्स का डेवलपमेंट शुरू हो जाएगा। तो अगर आपके पास स्टेम कटिंग्स हैं तो उन स्टेम कटिंग्स को भी यूज़ करके आप ज़मीन में सपोज आपने गाड़ दिया, ये सॉइल में मैंने डाल दिया और अब इसके ऊपर मैंने ऑक्सीन्स को स्प्रे कर दिया या auxin को आपने इंजेक्ट कर दिया। In both the cases the stem will immediately start developing. So this is how we use it in micro propagation. ये ऑक्सीन्स एक स्पेशल फ्रूट हमारा which is a composite fruit, pineapple. Pineapple के अंदर भी ये फ्लावरिंग इंड्यूस करते हैं, क्योंकि पाइनएप्पल जो है ना एक फल नहीं है, it is not one single fruit, it is a composite fruit, बहुत सारे फ्रूट्स का गुच्छा है। तो इसका मतलब वो सारे फ्लावर्स को एक साथ मैच्योर होना पड़ेगा, राइप होना पड़ेगा ओवरी को, और फिर वो फ्रूट में कन्वर्ट होगी, इजंट it? तो यहाँ पे पाइनएप्पल्स के केस में फ्लावरिंग इंड्यूस करने के लिए भी ऑक्सीन्स यूज होते हैं। Then fruit और लीफ को प्लांट से अर्ली ड्रॉप करवाने के लिए भी हम इसे यूज़ करते हैं, और यही रीज़न है कि auxin को हम एज अ वीडीसाइड भी यूज़ करते हैं। अब आपको ये थोड़ा सा स्ट्रेंज फैक्ट लग रहा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देने की ज़रूरत है। वीडीसाइड के फॉर्म में भी हम इसे यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं? ये सपोज मेरा एक प्लांट है, इस प्लांट को मैं डाइकॉट बोल रही हूँ, और एक प्लांट है हमारा मोनोकॉट, है ना। मोनोकॉट में हमारी ग्रास फैमिली पूरी आ जाती है। तो जब आप इस auxin को स्प्रे करते हैं दोनों के ऊपर, तो दोनों के ऊपर इसका इफेक्ट, इसका रिजल्ट अलग-अलग होता है।
जब ये ग्रास के ऊपर फॉल होता है तो यहाँ पर ग्रास के ऊपर फॉल होने से क्या होगा, this is monocot, है ना, मोनोकॉट मतलब ग्रास। ग्रास के ऊपर फॉल होने से क्या होगा, ग्रास की लेंथ बढ़ना शुरू हो जाएगी, तो यहाँ तो पॉजिटिव इफेक्ट हो गया। लेकिन जब ये डायकॉट पे फॉल होता है या ब्रॉड लीव्स जिनकी पत्तियाँ चौड़ी हैं उनके ऊपर जब ये गिरता है तब ये उनके अंदर लीफ फॉल करवा देता है, राइट right? और इसीलिए हम इसे एज अ वीडीसाइड यूज़ करते हैं डायकॉट्स को रिमूव करने के लिए फ्रॉम the fields. अब आप इस पॉइंट को रिलेट कर सकते हैं leaf drop and fruit drop. तो जब आप auxin का सिंथेसिस ज़्यादा करवा देंगे या auxin को इंजेक्ट कर देंगे तो लीफ ड्रॉप हो जाएगी, प्लांट मर जाएगा क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा, और फ्रूट ड्रॉप भी हो सकता है, करवाया जा सकता है अर्ली स्टेज में। इनफैक्ट ये जितने भी ओल्ड या मेच्योर लीव्स हैं उनका एब्सिशन करवाता है। अब इस टर्म को समझिएगा, एब्सिशन का मतलब भी फॉल होना ही होता है, एजड करवाना होता है, एजिंग के प्रोसेस इंड्यूस करना होता है। तो ये जितने भी मेच्योर पार्ट्स हैं उनके अंदर auxin का सिंथेसिस कुछ ऐसा होगा कि उनके अंदर से फ्रूट का ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा या ओल्ड लीव्स का भी ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा, एब्सिशन होना शुरू हो जाएगा। I'll tell you one more thing. There was a specific, um, auxin which was referred as Agent Orange. ठीक है, एजेंट ऑरेंज के नाम पे यूज़ किया गया था। आ, ये एक, अ, वेपन के फॉर्म में यूज़ किया गया था। जब वियतनाम से वॉर चल रहा था तब उनके ऊपर ये auxin को ऊपर से स्प्रे किया गया था। तो जितने भी गार्डन्स थे, अ, जितने भी ट्रीज थे, उनकी सबकी लीफ फॉल होना शुरू हो गया। और वो लीफ फॉल होते से ही जितने भी सोल्जर्स वहाँ पे हिडन थे, जो अपने आप को छुप कर, छुपा कर, बचा कर वॉर कर रहे थे, वो सब एक्सपोज हो गए। तो इसे एज अ एजेंट यूज़ किया गया था, इसलिए उसे, अ, एजेंट ऑरेंज के नाम से भी जाना जाता है। The another function of auxin is basically lateral and apical dominance. समझिएगा लेटरल और अपाइकल डोमिनेंस क्या होता है। देखिए, जब भी आपके प्लांट का कोई टिप ग्रो कर रहा है, प्लांट की ग्रोथ हमेशा टिप से होती है, we know that, हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा भी था। सपोज ये प्लांट है, इस पे आपने एक मार्क लगा दिया है, है ना, ये मार्क आपने ज़मीन से आठ सेंटीमीटर पे लगाया है। अब अगर मैं इसे दो साल बाद देखूँगी तो ये मार्क मुझे कहाँ मिलेगा? क्या ये मार्क मुझे यहाँ मिलेगा? क्या ये मार्क मुझे वापस से यहीं मिलेगा?
आप जहाँ कितने भी साल बाद देख लें बेटा, हज़ारों साल बाद भी देख लेंगे ना, वो मार्क वहीं का वहीं रहने वाला है। ये प्लांट्स की ग्रोथ की स्पेशलिटी है। प्लांट्स की ग्रोथ कुछ ऐसी होती है कि वो हमेशा ऊपर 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 की तरफ से ऊपर ही होती जाती है, नीचे वाला हिस्सा कभी भी ऊपर नहीं आता। तो इसका मतलब ये हिस्सा कंप्लीटली ग्रो हो चुका है और अब ये पूरे जीवन इतना ही रहने वाला है। अब क्या हुआ, आपने, आपके प्लांट ने ग्रोथ शुरू करी तो इसने यहाँ से ग्रोथ शुरू करी, फिर यहाँ से ग्रोथ शुरू करी, तो मार्क कहीं नहीं जाएगा, मार्क वहीं का वहीं रहेगा, राइट। लेकिन इसी को, इसी पॉइंट को आप दूसरे तरीके से समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर सपोज टिप के ऊपर प्रेजेंट होता है ये हार्मोन और टिप की ग्रोथ को इम्प्रूव कर, सॉरी, टिप की ग्रोथ को या प्लांट को टिप से ग्रो करता है, अगर ये अपाइकल बड प्रेजेंट है तो अपाइकल बड कभी भी एक्सिलरी बड को ग्रो नहीं होने देगी। ये एक्सिलरी बड्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं, ये एक्सिलरी बड्स की ग्रोथ को ये स्टॉप करेगी, राइट। तो अपाइकल बड का प्रेजेंस हमेशा एक्सिलरी बड्स की ग्रोथ को स्टॉप करता है। तो अगर प्लांट सीधा स्ट्रेट ग्रो कर रहा है तो प्लांट लैटरली ग्रो नहीं कर पाएगा, राइट। तो इसका मतलब apical bud is dominating over axillary bud, और इसी को हम बोलते हैं अपाइकल डोमिनेंस। तो अपाइकल डोमिनेंस से हम क्या समझे कि जब भी अपाइकल बड ग्रो करेगी तो प्लांट को सिर्फ लंबा करेगी, प्लांट नीचे से दुबला पतला रहेगा बट लंबा रहेगा। और आपने अपाइकल बड कट कर दी, रिमूव कर दी, तो जो लेटरल ग्रोथ है वो शुरू हो जाएँगी। सो अपाइकल बड हमेशा लैटरल ग्रोथ को डोमिनेंट, डोमिनेंस शो करती है उसके ऊपर, और इसी को हम बोलते हैं अपाइकल डोमिनेंस, राइट। तो जब भी आप auxin देखेंगे तो इसी auxin के कारण ही अपाइकल बड जो है प्लांट को ऐसा लंबा करेगी और ये वाली ग्रोथ जो है वो प्लांट की स्टॉप हो जाएगी। So this is all because of apical dominance done by auxin, right. So जैसे ही आपने अपाइकल बड को रिमूव किया, lateral buds will start growing और प्लांट धीरे धीरे बुशी होना शुरू होगा, मतलब झाड़ी बनाना शुरू करेगा। तो यहीं से हम एक दूसरे एप्लीकेशन की तरफ चलते हैं। ये जो टी गार्डन्स होते हैं, टी प्लांटेशंस जो होते हैं, वहाँ पे auxin को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि जितनी ज़्यादा, देखो जो चाय का पौधा है वो लंबा हो तो कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन वो झाड़ी नुमा हो गया तो उसमें बहुत पत्तियाँ आएँगी, और जितनी ज़्यादा टी लीव्स आपके पास होंगी उतना ही आपके पास क्वांटिटी टी की ज़्यादा आएगी। तो that is the reason why it is used in tea plantations plus hedge making. Gardens में आप देखते होंगे जो पौधे हैं उनको ऐसा शेप दे दिया जाता है, अम्ब्रेला शेप, और इस तरीके से उनको शेप में कन्वर्ट कर दिया जाता है। ये भी सिर्फ और सिर्फ auxin की मदद से। तो आपने जैसे ही कट कर दिया, अपाइकल डोमिनेंस जो है उसको आपने सप्रेस कर दिया, अब लेटरल ग्रोथ शुरू हो जाएगी और प्लांट को ऐसा बढ़ाना शुरू करेगी, मतलब वो एक कंप्लीट हेज बनाना शुरू करेगी। That is what is referred as hedge.
ये पार्थेनोकार्पी भी इंड्यूस करता है। पार्थेनोकार्पी का मतलब होता है सीडलेस फ्रूट्स बनाना, ठीक है, सीडलेस। देखो हर फल में बीज नहीं हो सकता, हमें हर फ्रूट सीड वाला नहीं चाहिए। पर आप कहें कि अनार बिना सीड का दिलवा दो हमें, तो अनार अनार ही नहीं रहेगा, आप खा ही नहीं पाएंगे उसे। अनार में सीड चाहिए लेकिन ग्रेप्स में सीड नहीं चाहिए मुझे, वाटरमेलन में मुझे सीड्स कम चाहिए, इजंट it? तो कई सारे फ्रूट्स ऐसे हैं जिन्हें अगर आप auxin का ट्रीटमेंट दे दें तो वो तुरंत डेवलप हो जाते हैं इनटू फ्रूट्स। मतलब ओवरी ऐसी हैं जिन पे आप auxin का ट्रीटमेंट दे देंगे तो they will develop into a fruit, और वो फ्रूट कैसा होगा? पार्थेनोकार्पिक फ्रूट, मतलब ऐसा फल जिसमें सीड्स नहीं है। तो seedless fruits are known as parthenocarpic fruits. Example जैसे टमेटोज हैं, there are many examples. It is also used as herbicide as I mention, two four D के फॉर्म में यूज होता है। मोनोकॉट प्लांट्स को अफेक्ट नहीं करेगा लेकिन डायकॉट प्लांट्स को डेफिनेटली अफेक्ट करेगा। So this is how two four D is going to affect the weeds. ये वीड फ्री लॉन्स को बनाने के लिए भी काम में आता है। The same example, lawn जो होते हैं ना बेटा, घास के मैदान जो होते हैं, उसमें हम मोनोकॉट ही लगा रहे हैं, ग्रास ही लगा रहे हैं। वहाँ पे अगर आपने auxin स्प्रे कर दिया तो कोई भी दूसरा डाइकॉट प्लांट या ब्रॉड लीफ वाला प्लांट उग नहीं पाएगा। And that is the reason why we prepare lawns, weed free lawns by the help of auxin. Auxin plant की जाइलम और, अ, जाइलम डिफ्रेंसिएशन में भी मदद करता है, प्लस सेल डिवीजन में तो मदद करता ही है। तभी तो हमने कहा ना कि auxin जो है वो प्राइमरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि प्राइमरी ग्रोथ करना है मतलब सेल को डिवाइड करवाना है। प्लस जाइलम का डिफ्रेंसिएशन, जाइलम एक वाटर ट्रैवल करने वाली हमारी चैनल है। अगर इस जाइलम को हमने प्रोटोजाइलम, मेटाजाइलम में डिफ्रेंशिएट कर दिया तो हम उसके कुछ पार्ट में स्टोरेज भी कर सकते हैं चीज़ों का। तो इस तरीके से हमारे पास डिफ्रेंसिएशन भी किसकी मदद से हो सकता है? auxin की मदद से। तो देखिए ये हमारी एक्सिलरी बड्स हैं और ये हमारी अपाइकल बड है। बस आपने जैसे ही अपाइकल बड को रिमूव किया, auxin का कॉन्सेंट्रेशन खत्म हो गया। This is how apical buds look like. छोटी छोटी पतली पतली पत्तियां होती हैं इसमें, और जैसे ही आपने इसको कट कर दिया वैसे ही it will start growing into a new, I mean into a bushy plant. This is what is referred as apical dominance. Plant जिसमें अपाइकल बड इंटैक्ट है, लेटरल बड को ग्रो नहीं होने देती, और उसी को हम बोलते हैं अपाइकल डोमिनेंस। हमने इसके बारे में बात कर ली है। Now let us talk about a question, and before moving to the question, uh, let me talk about one more thing. हमने जो, uh, auxin के बारे में अभी बात की है, इसमें वेंट ने भी बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कवरी की थी, तो वेंट का नाम भी आप याद रखेंगे, लिख भी लेंगे बेटा अगर आपको ये ध्यान न रहे तो। ओट सीडलिंग्स पे उन्होंने काम किया था, ओट सीडलिंग्स।
और ओट्स को हम अवीना सटाइवा बोलते हैं, अवीना सटाइवा। तो ये आप नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखेंगे क्योंकि ये पूछा गया है। कोलियोप्टाइल कर्वेचर जो हमने पढ़ा था, अवीना सटाइवा टेस्ट जो बोला था या अवीना कर्वेचर टेस्ट जो बोला था, अवीना कर्वेचर टेस्ट वो यही था जो हमने डिस्कस किया था। अगर सपोज ये स्टेम की एक टिप है, इसके ऊपर आपने लाइट गिराई तो ये धीरे-धीरे बेंड होना शुरू हो जाएगा इस तरीके से। So this is how it takes a curvature, right? This is what is called as Avena curvature test. इसके अलावा यहाँ पे आप एक मॉडिफिकेशन और देख लें। सपोज ये एक शूट टिप है, इस शूट टिप को मैंने ऊपर से कवर कर दिया by the help of a paper. अब इसके ऊपर अगर आप लाइट डालेंगे तो ये कोई बेंडिंग मोमेंट नहीं शो करेगा। This is not going to show you any bending moment, किसी भी तरीके का बेंडिंग यहाँ पे नहीं होगा। So it will, it will remain as such, ऐसा का ऐसा ही रहा। पर अगर मैंने इसे थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया और ऊपर की जगह मैंने नीचे लगा दिया एक पेपर, अब अगर आप इसके ऊपर यूनिलैटरल लाइट डालेंगे तो ये डेफिनेटली आपको इस हिस्से से इसका बेंडिंग दिखाई देगा और ये आपका पेपर एज इट इज रहा। So this was also one of the experiment which was conducted. इसके अलावा एक एक्सपेरिमेंट और था इसमें जिसे हम देख लेते हैं, छोटा सा एक्सपेरिमेंट है, ब्रीफ में देखेंगे हम। सपोज ये हमारा एक स्टेम है, इस स्टेम में माइका का पीस एक तरफ तो हमने अपोजिट साइड पे डाला, यहाँ से लाइट आ रही है, एक तरफ हमने अपोजिट साइड पे डाला है और दूसरी तरफ, दूसरी तरफ हमने ये स्टेम है इसमें यहाँ पे डाला है, यहाँ से लाइट आ रही है, राइट। तो ज-, जब हमने दो अलग-अलग हिस्सों में, स्टेम के दो अलग-अलग हिस्सों में हमने माइका पीस लगाया है, राइट, तो that will not allow auxin to get diffuse from the top to bottom. यहाँ पे जो auxin था वो यहाँ एक्यूमुलेट हो गया था, तो डेफिनेटली यहाँ पे कर्वेचर डेवलप हो गया। पर यहाँ जो auxin था वो यहाँ डेवलप भी हुआ, यहाँ या यहाँ पे एक्यूमुलेट भी हुआ, शेडर पोर्शन में एक्यूमुलेट भी हुआ, तो भी यहाँ पे बेंडिंग शो नहीं हुई क्योंकि auxin ऊपर से नीचे डिफ्यूज ही नहीं हो पाया। Just give me a minute. यहाँ पे auxin टिप से नीचे डिफ्यूज ही नहीं हो पाया क्योंकि आपने माइका का पीस इंसर्ट कर दिया था। यहाँ पे आपने जो माइका का पीस इंसर्ट किया उसके कारण पीछे वाला एरिया जो है वो ब्लॉक नहीं हुआ और जो auxin वहाँ पे डिपॉजिट हुआ वो auxin ऊपर से नीचे तक माइग्रेट कर गया। And this is the reason why this portion will show you bending but this will not show bending, right. तो ये कुछ एक्सपेरिमेंट्स थे। हम एक क्वेश्चन भी देख लेते हैं auxin से related. This is the question.
Just read the questions. It takes a very long time for the pineapple plant to produce flowers, which is a combination of hormones applied artificially induced flowering, so and so. Throughout the year increases the yield. So so, पहली बात तो अभी हमारा डिस्कशन था जिबरलिन्स के बारे में, तो अभी हमने बात नहीं करी, साइटोकिनिन्स के बारे में हमने बात नहीं करी, although these are important for seed germination, fruit development. Abscisic acid growth को स्टॉप करता है, इथाइलिन जो है वो फ्रूट का राइपनिंग करता है, राइट। ये पूछा गया क्वेश्चन है बेटा, है ना। It is, uh, useful for fruit ripening, और auxin जो है वो तो ग्रोथ करता ही है, आपको पता ही है। So this is how this becomes the answer, right. भाई पाइनएप्पल जो है ना, कई ऐसे फ्रूट्स हैं जैसे आपका चिलगोजा जो होता है उसके भी अंदर इन हार्मोन्स को इंड्यूस किया जाता है, क्योंकि वो कई सालों में फल बनाता है, फ्रूट्स प्रोड्यूस करता है। अभी इतने लंबे समय तक अगर आप वेट करेंगे तो there is no point, right. आपको फ्रूट यील्ड कभी मिलेगा ही नहीं। तो अगर आप चाहते हैं उस फ्रूट को पहले ही ऑब्टेन करना तो you can use these treatment, chemical treatment methods. So answer is A, and this is the solution of this question. हम नेक्स्ट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, that is called as gibberellic acid और ऑल्सो कॉल्ड एज जिबरलिन्स। इनकी भी डिस्कवरी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया हुआ है। जैसे auxin में एक्सीडेंटल डिस्कवरी थी, यहाँ पे भी डिस्कवरी कुछ ऐसी ही है। It was discovered by E Kurosawa, जिन्होंने सीडलिंग्स, मतलब जो राइस के सीडलिंग्स हैं, पैडी फील्ड्स जिन्हें हम बोलते हैं, जहाँ पे चावल के पौधे लगे हुए होते हैं, उनके अंदर उन्होंने कुछ ऐसा ऑब्जर्व किया कि उनके जो सीड्स थे, या राधा मैं कहूँ जो सीडलिंग्स थे, जो छोटे-छोटे पौधे थे, उनकी ग्रोथ अचानक बढ़ गई थी। ऑल ऑफ ए सडन वो छोटे-छोटे से प्लांट्स, उनकी जो एवरेज हाइट होनी थी उस एवरेज हाइट को क्रॉस करके काफ़ी लंबे हो गए थे। और ये जब बाद में आइसोलेट किया गया या ये देखा गया कि क्यों इतने लंबे हो रहे हैं वो पौधे, तो ऐसा पता चला कि उन्हें कोई फंगल इन्फेक्शन है, राइट। वो ऐसे प्लांट्स या ऐसे सीडलिंग्स जिनको फंगस का इन्फेक्शन हुआ है और फंगस के इन्फेक्शन के बाद वो रैपिडली ग्रो कर गए हैं, अपनी एक्चुअल नॉर्मल हाइट को क्रॉस करके बहुत लंबे हो गए हैं, इसीलिए उन्होंने इसे नाम दिया था फुलिश सीडलिंग। मतलब ऐसे सीडलिंग्स जो एकदम से लंबे हो गए, तो उसका कॉन्सिक्वेंस पता है क्या है? अगर आपका सीडलिंग समय के पहले बिना मैच्योर हुए अगर बहुत ही लंबा हो जाता है तो उसकी जो स्टेम्स है ना वो बहुत वीक होंगी, बहुत कमज़ोर होंगी, और अगर स्टेम्स वीक रहेंगे तो डेफिनेटली पूरा प्लांट जो है वो फॉल हो जाएगा। और यही हुआ हमारे इन प्लांट्स के साथ। तो जो पैडी फील्ड में उन्होंने ऑब्जर्व किया था वो एक फंगल इन्फेक्शन था and the disease was known as Bakanae disease, right. इसको कॉमनली, uh, फुलिश सीडलिंग के नाम से बोलते हैं और ये एक फंगस के थ्रू था which is called as Gibberella, और इसी से इस हार्मोन का नाम पड़ा है which is called as gibberellic acid और जिबरलिन्स। जिबरलिक एसिड से आप समझ ही गए होंगे कि इसका जो केमिकल नेचर है that is acidic. यहाँ पे जो हमारा प्लांट था उस प्लांट के अंदर कुछ काफ़ी से ऐसे सिम्टम्स थे जिसके कारण हमारा जो प्लांट था वो काफ़ी स्टराइल था, अ, वीक स्टेम थी, बहुत इजीली देखे जा सकते थे वो प्लांट, वीक स्टेम थी, पेल लीव्स थी। तो हमारा प्लांट कुछ इस तरीके का था और ये all because of a fungus, ठीक है। तो जो प्लांट था ना जैसे इन्फेक्शन था उसकी लीव्स को निकाला गया, उनके अंदर से एक स्टराइल फिल्ट्रेट ऑब्टेन किया गया और उस स्टराइल फिल्ट्रेट में हमने ऑब्जर्व किया कि वहाँ पे एक फंगस की ग्रोथ है and that is basically the result of that basically resulted in this disease. So this is what is referred as gibberellic acid. अब देखिए जिबरलिन्स के बारे में if in case, uh, if we talk about functions, तो अगर जिबरलिक एसिड के मैं नंबर्स की बात करूँ तो लगभग 100 जिबरलिन्स या जी बी ए मेरे पास अभी हाल फिलहाल अवेलेबल है, राइट। ये हर ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म वैरी करते हैं। फंगस के अंदर कुछ अलग तरीके के होंगे, बैक्टीरिया के अंदर कुछ अलग तरीके के होंगे, बट मोस्टली, सॉरी, प्लांट्स के अंदर कुछ अलग तरीके के होंगे, बट मोस्टली फंगस और हायर प्लांट से ही हम इन्हें आइसोलेट करते हैं। सो this is basically, क्योंकि ये जो फंगस है ना, this basically infects only your plants, जैसे कि हमने पैडी फील्ड्स के बारे में डिस्कस किया। अलग-अलग टाइप के जिबरलिक एसिड हैं जिनमें से मेरे पास जी ए वन, टू और थ्री है। इसमें से जो तीन है जिबरलिक एसिड थर्ड जो है ये फर्स्ट डिस्कवर्ड है। तीन टाइप के कॉमनली मेरे पास अवेलेबल हैं, कुछ मुझे फंगस से मिलते हैं, कुछ मुझे प्लांट से मिलते हैं, लेकिन उनमें जिबरलिक एसिड थ्री जो है that was the first discovered gibberellic acid. सारे जिबरलिक एसिड्स एसिडिक नेचर के होने के बावजूद प्लांट की मेजर फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज को कंट्रोल करते हैं। फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्स से मेरा मतलब है अगर प्लांट्स में किसी भी तरीके का ट्रांसपोर्टेशन होना है, अ, कोई भी जनरल मेटाबॉलिज्म होना है, take any general metabolic activity, respiration ले लो आप, ट्रांसपोर्टेशन ले लो, आप एक्सक्रीशन भी ले सकते हैं। और प्लांट के केस में मैं न्यूट्रिशन तो डेफिनेटली बोल सकती हूँ क्योंकि प्लांट अपना खाना खुद बनाते हैं, ऑटोट्रॉफ्स हैं। तो ये बहुत सारी फिजियोलॉजिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। हम वन बाय वन इसकी सारी एक्टिविटीज़ डिस्कस करेंगे। जैसे हमने auxin के केस में पढ़ा था कि auxin जो है वो प्लांट के शूट टिप और रूट टिप पे प्रेजेंट होता है। जिबरलिक एसिड कहाँ मिलेगा आपको? प्लांट की लेंथ के एक्सेस में। तो ये प्लांट है, ये इसकी नोड्स हैं, आपको पता है नोड्स क्या होती हैं। नोड्स मतलब वो हिस्सा जहाँ से कोई एक्टिव डिवीजन शो करेगा, कोई बड का फॉर्मेशन होगा।
तो ये दो मैंने नोड मार्क की है आपके सामने और इन दोनों के बीच का जो एरिया है उसे हम बोलते हैं इंटरनोड। तो ये कहाँ पे प्रेजेंट होगा? इन बिटवीन नोड्स, क्योंकि नोड्स के बीच में प्रेजेंट है। तो क्या ऐसा नहीं होगा कि ये इसकी लेंथ बढ़ाएगा, ये नोड से दूसरे नोड तक के बीच की लेंथ बढ़ाएगा? Overall if I speak about, तो ये प्लांट की लेंथ बढ़ाने वाला है, मतलब ये ऑर्गन्स की लेंथ बढ़ाने वाला है। नोड और इंटरनोड मेरे प्लांट्स के ऑर्गन्स हैं, तो ऑर्गन्स की ग्रोथ को इंक्रीज करने का काम कौन करता है? Gibberellic acid, right. तो ये फंक्शन आप अच्छे से याद रखेंगे that it increases length of the axis. अच्छा, एक्सेस की लेंथ एक तरीके से और समझिए। सपोज ये ग्रेप्स हैं, तो ये ग्रेप्स का बंच है, राइट। जिस एक्सेस पे आपको ग्रेप दिख रहा है उस एक्सेस की लेंथ को पहले वाली एक्सेस के कंपैरिजन में ज़्यादा बड़ा कर देना, और ऐसा होने से ग्रेप्स का साइज बड़ा हो जाएगा, राइट। रीज़न क्या है? ग्रेप्स छोटे स्टॉक पे लगेंगे तो छोटे-छोटे साइज के होंगे और बहुत पास-पास में होंगे, लेकिन स्टॉक अगर बड़ा हो गया तो लेंथ लैटरल साइड की जो ब्रांचेस है वो भी ज़्यादा निकलेंगे और ग्रेप्स स्पेशली अरेंज हो जाएंगे, दूर-दूर हो जाएंगे, दूर-दूर हो जाएंगे तो डेफिनेटली साइज बढ़ेगा। तो यहाँ ग्रेप्स की स्टॉक, स्टॉक की लेंथ, ये स्टॉक है, this is what is stalk, this is stalk, stalk की लेंथ को बढ़ाने का काम भी कौन करता है? Gibberellic acid. और इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि ये प्रोडक्टिविटी बढ़ाता है। तो जो आप कमर्शियल लेवल पे अगर डील कर रहे हैं, ग्रेप्स का कल्टीवेशन कर रहे हैं, तो उन फार्मर्स को इस हार्मोन से बहुत यूटिलिटी है, बहुत फ़ायदा मिलता है। कुछ फ्रूट्स ऐसे हैं जैसे एप्पल है, एप्पल का एक स्पेसिफिक शेप है, वो शेप अचीव करने के लिए भी आप जिबरलिक एसिड्स को यूज़ कर सकते हैं। ये शेप धीरे-धीरे इंक्रीज करता है तो एप्पल का फ्रूट का साइज़ भी बड़ा हो जाएगा, और फ्रूट बड़ा हो जाएगा तो बट ऑब्वियसली बात है कि उसका वेट ज़्यादा होने से उसका सेल अच्छा होगा, मार्केट वैल्यू अच्छी होगी। सो देखिए ये मार्केट वैल्यू को इंक्रीज़ करने वाला हार्मोन है। मतलब अगर आप, अ, फ्रूट्स में डील कर रहे हैं, फ्रूट्स के ट्रांसपोर्टेशन में डील कर रहे हैं, so this hormone is going to play an important role. Reason, ये मार्केट पीरियड बढ़ा देता है, एक्सटेंड the market period. इसका मतलब समझिएगा। सपोज आपने टमेटो लिया है, अभी टमेटो अगर राइपन स्टेट में, स्टेज में आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करते हैं, तो अगर आप ये ट्रांसपोर्टेशन राइपन स्टेज में करेंगे तो बट ऑब्वियसली बात है ना, ट्रांसपोर्टेशन लॉसेस इसे बियर करने पड़ेंगे। किसी प्रेशर के कारण, रोड बम्प्स के कारण ये फ्रूट्स डैमेज होंगे एंड अल्टीमेटली जो पहुंचना है, जितना सामान, जितना मटेरियल, उतना ना पहुंच के उससे लेस होगा।
यहाँ पे आपकी मार्केट वैल्यू कम हो गई, आपके प्रोडक्ट की मार्केट वैल्यू कम हो गई। If in case आप अगर फ्रूट्स का एजिंग या सेनेसेंस डीले कर देते हैं, डीले करना मतलब लेट करना, तो अगर आपने फल को पकने से रोक दिया है और उस दौरान आप उसका ट्रांसपोर्टेशन कर दें तो यहाँ पे जो नुकसान है उसको हम कम कर सकते हैं, राइट। तो ये जो हार्मोन है ये डीले करता है सेनेसेंस, मतलब एजिंग को कम करता है और इस तरीके से मार्केट में उस प्रोडक्ट को बने रहने देने के लिए काफ़ी समय मिल जाता है। इसका एक और एप्लीकेशन समझिएगा। फॉर सपोज एक पर्टिकुलर ग्रोइंग सीजन है, उस ग्रोइंग सीजन में आपके पास फ्रूट आ गया है, सारे ही फार्मर्स के पास या हॉर्टिकल्चरिस्ट के पास उसी सीजन में फ्रूट आने वाला है। If suppose this is banana, uh, sorry this is, uh, sugar cane, sugar cane के केस में even in case of banana, banana के केस में भी आप इसे अनराइपन ट्रांसपोर्ट कर दीजिए। शुगर केन के केस में आप इसे लंबा या एक्सटेंडेड पीरियड के केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? एक सीजन में एक टाइम पे सभी लोगों के पास क्रॉप आएगी। अगर ये शुगर केन की क्रॉप आपने डिले कर ली और आपने मार्केट में तब रिलीज की जब ऑलरेडी प्रोडक्ट कम है, तो सेल बढ़ जाएगी, इजंट it? या इसी को अदरवाइज समझे, अर्ली मैचुरेशन करवा दिया आपने, तो अर्ली मैचुरेशन करवाने पर भी इसकी मार्केट वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो हमने शुगर केन के केस में भी इसको यूज़ किया है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो बेनिफिट है ही, इसके अलावा it also helps in the process of malting. अब ये माल्टिंग का मतलब समझिए। सपोज आपके पास कोई सीड है जिस सीड में स्टार्च प्रेजेंट है, ये स्टार्च डाइजेस्ट होगा और कन्वर्ट होगा किसमें, माल्टोज में। इसे डाइजेस्ट करने के लिए मुझे एक एंजाइम की ज़रूरत है, amylase, right, it's an enzyme. तो जब आपने शुगर को माल्टोज में कन्वर्ट किया, maltose is also a sugar, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स शुगर है, स्टार्च जो है it is complex sugar and maltose उसके कंपैरिजन में सिंपल शुगर है, दोनों भी शुगर ही, लेकिन हमने कॉम्प्लेक्स को सिंपल में कन्वर्ट किया है। तो अगर यहाँ पे इस स्टार्च को मुझे माल्टोज में कन्वर्ट करना है तो मुझे एक स्पेसिफिक एंजाइम लगेगा which is called as amylase. ये अमाइलेज माल्टोज का फॉर्मेशन करेगा और माल्टोज को आगे चल के फर्दर मैं कन्वर्ट कर दूंगी किसमें, सिंपलेस्ट शुगर ग्लूकोज में। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं माल्टिंग, राइट। तो जितनी भी ब्रूइंग इंडस्ट्री है, शुगर केन का एक और यूज़ कहाँ पे है, जो अल्कोहल फॉर्मिंग इंडस्ट्रीज है, जहाँ पे वाइन अल्कोहल बनते हैं। तो वाइन के केस में तो हम नहीं यूज़ करते शुगर केन, वहाँ पे फ्रूट जूसेस यूज़ किए जाते हैं। लेकिन शुगर केन को हम कहाँ यूज़ करेंगे, जहाँ पे अल्कोहल का फॉर्मेशन है। अब इस शुगर को, इस ग्लूकोज को आप बहुत आसानी से फर्मेंट करके अल्कोहल बना लीजिए, राइट। अभी तक तो मेरे पास स्टार्च के फॉर्म में था, है ना। शुगर केन में जो शुगर होती है ना, that is called as sucrose. Sucrose को भी मुझे किस में कन्वर्ट करना है फाइनली, ग्लूकोज में। एक बार आप यहाँ पहुँच गए तो इसके बाद इसका fermentation has become very easy.
अब आपको समय नहीं लगेगा इससे अल्कोहल बनाने में। तो ब्रूइंग इंडस्ट्रीज़ मतलब जो अल्कोहल फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है वो इन शुगर केन का यूज़ सबसे ज़्यादा करती है और उस शुगर केन को यूज़ करने के लिए उसके ऊपर जिबरलिक एसिड्स का सिक्रीशन होता है, राइट। तो शुगर केन में जो carbohydrate that gets converted into sugar, that is glucose, right, simple sugar. अब अगर जिबरलिक एसिड्स को आप स्प्रे करें पूरे प्लांट की लेंथ पे, सपोज ये आपका प्लांट है, इसकी लेंथ इनिशियली या ग्रोथ इनिशियली इतनी है, इसके ऊपर अगर गैशियस फॉर्म में भी आप जिबरलिक एसिड का सिक्रीशन कर दें तो इसकी लीफ बड़ी हो जाएँगी, प्लस इसकी ग्रोथ जो है वो भी काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। Again take an example of sugar cane. अगर मान लीजिए इसमें आपने ये एप्लीकेशन किया है और इसके स्टेम बड़े हो गए हैं तो क्या उसमें शुगर का कंटेंट ज़्यादा नहीं हो जाएगा? तो as compare to normal sugar cane जो हमारे पास मार्केट में अवेलेबल होते हैं, अगर हमने इस हार्मोन का सिक्रीशन कर दिया तो जो स्टेम्स हैं वो काफ़ी लंबी हो जाएँगी and you will get more sugar. More sugar तो मोर प्रोडक्टिविटी और more productivity in, in terms of money and in terms of अगर प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है इन टर्म्स ऑफ मनी तो definitely your business will grow. तो इसीलिए जितनी भी ब्रूइंग इंडस्ट्रीज़ हैं वो सब इस एप्लीकेशन को यूज़ करती हैं, राइट। कैबेज मेरे पास एक दूसरा प्लांट है, ये कैबेज की नोड्स हैं, ठीक है। कैबेज कैसा प्लांट है, एक रोजेटी है, रोजेटी प्लांट है जिसकी नोज जो है वो बहुत कंडेंस्ड होती है, नीचे की तरफ बहुत छोटी-छोटी होती है and this is the leafy structure which we consume, right. अगर कैबेज प्लांट में या रोजेटी फैमिली के प्लांट्स में आपने इस हार्मोन को डाला है गैशियस स्टेट में, अगर गैशियस स्टेट में आपने इस हार्मोन को रोजेटी फैमिली में डाला है या कॉनीफर, कॉनीफर्स में, कॉनीफर्स आर what, gymnosperms है ना, मतलब कौन, पाइन, सेड्रस, देवदार, है ना, ये प्लांट्स, कोई भी प्लांट ले लीजिए इनमें से। तो अगर आपने कॉनीफर फैमिली में इस जिबरलिक एसिड को गैशियस स्टेट में स्प्रे कर दिया है तो ये पता है क्या करेगा, इस कैबेज की नोड्स की लेंथ को बढ़ा देगा। तो ये देखो नोड्स की लेंथ बढ़ गई और हर नोड पे अब क्या निकलने लगेगी, लीफ निकलने लगेगी इस तरीके से। थोड़े समय बाद देखेंगे तो ये और फर्दर इंक्रीज हो जानी है और फिर जहाँ पे ये फर्दर इंक्रीज होगी तो वहाँ पे फ्लावर भी आना शुरू हो जाएँगे। सो ये बॉल्टेड शूट जो होती है, शूट को बॉल्टिंग करना मतलब उसे लंबा करना, जो रोजेटी स्ट्रक्चर था, जो ऐसा गोल स्फेरिकल स्ट्रक्चर था, इसे खींचकर हमने लंबा कर दिया, किसकी मदद से, अगेन जिबरलिक एसिड्स की मदद से। तो जिबरलिक एसिड रोजेटी प्लांट्स को भी ग्रो करवा सकते हैं और अर्ली सीड प्रोडक्शन करवा सकते हैं।
तो जो प्लांट आपके पास ऐसा था अब वो लंबा होकर कुछ इस तरीके का हो गया है और उसकी शूट को हम बोल रहे हैं bolted shoot. Okay, so this is what is the role of gibberellic acid. See, this is how it promotes bolting, that is internode का elongation. तो फ्लावरिंग के पहले जैसे बीट रूट है, कैबेजेस है, उनमें फ्लावरिंग के पहले हम नोड्स का जो लेंथ है वो बढ़ा देते हैं and this is how you get the tall plant. Let us talk about a question. Name the plant growth regulator which upon spraying on sugarcane crop increases length of the stem. So we directly we can, uh, mention about gibberellic acid we just discussed, right? So spraying crop, sugarcane crop with gibberellic acid can increase length of the stem, right? And stem का length increase होने से sugar content increase हो जाएगा and you will get much yield. Let us talk about another question. Which of the following is not an inhibitory substance governing seed dormancy? ऐसा कोई हार्मोन जो सीड को डॉर्मेंट नहीं बनाना चाहता है, जिसकी इनहिबिटरी एक्शन नहीं है, तो again the answer is gibberellic acid. ये कुछ जिबरलिक एसिड से डायरेक्टली पूछे गए क्वेश्चंस हैं, so you need to remember, क्योंकि जिबरलिक एसिड क्या करता है, सीड डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है। मैं बताती हूँ आपको कैसे। सपोज ये आपका बार्ले सीड है, उसमें ये एंडोस्पर्म है। एंडोस्पर्म क्या है बेटा, it is basically starch, और उसके आगे ये प्रोटीन की लेयर है। इस प्रोटीन की लेयर को एल्यूरोन लेयर बोलते हैं। इसमें भी क्या प्रेजेंट है, वैसे तो ये लेयर ही पूरी प्रोटीन की है और ये प्रोटीन बेसिकली इसमें एंजाइम्स भी प्रेजेंट है, वो भी प्रोटीन ही है, राइट। तो स्टार्च प्रेजेंट है। अब अगर आपने ये सीड लिया है और इस सीड की डॉर्मेंसी को आप ब्रेक करना चाहते हैं तो जिबरलिक एसिड्स को सिक्रीट कर दीजिए। जिबरलिक एसिड्स क्या करेंगे बेटा, वही सेम रिएक्शन जो अभी हमने बात की थी कि वो स्टार्च को ब्रेक कर देंगे इनटू माल्टोज और उसके बाद इसे कन्वर्ट कर देंगे into sugar, simple sugar. I should write simple sugar. तो ये जो प्रोसेस है ना, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, अ, माल्टिंग, और यहाँ पे जो हमें एंजाइम यूज होता है that is amylase, जो स्टार्च का डाइजेशन करता है। तो आपको ये याद रखना है कि जब भी सीड जर्मिनेट होता है तो जर्मिनेशन के टाइम पे उसके अंदर जितना भी स्टार्च प्रेजेंट है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, शुगर में कन्वर्ट हो जाता है। So this is how it helps in breaking the dormancy, right. तो सीड की डॉर्मेंसी को ब्रेक करने के लिए we just look for the simple sugar which your, uh, barley grain can show. Her, her seed के साथ, हर सीरियल ग्रेन के साथ सेम फिनोमिनन होती है। It is not, uh, the process in barley seeds only, ये सब में होती है। तो एंजाइम्स जब तक कॉम्प्लेक्स शुगर को सिंपल में कन्वर्ट नहीं कर देगा तब तक आपके पास सीड का जर्मिनेशन होने का कोई स्कोप नहीं बनता है। रीज़न पता है क्या है, ये जो सिंपल शुगर है ना, ये सीड के लिए एटीपी का काम करेगी, मतलब एनर्जी का काम। We know that ATP is the energy currency of cell.
तो जब तक तुम्हारे सीड को एनर्जी नहीं मिलने वाली है तब तक वो रूट और शूट कैसे बनाएगा, बना ही नहीं सकता। तो इसीलिए जिबरलिक एसिड का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल क्या हो गया, breaking the dormancy of seed. हम नेक्स्ट प्लांट ग्रोथ हार्मोन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं which is actually cytokinin, right. हम दो हार्मोन्स के बारे में ऑलरेडी देख चुके हैं, auxin एंड जिबरलिक एसिड्स या जिबरलिन। अब तीसरा हार्मोन जो प्लांट के सेल्स की ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है, that is what is referred as cytokinins, right. ये टर्म कैसे डिराइव हुआ बच्चों? साइटोकिनिन मतलब जो साइटोकाइनेसिस करता हो, राइट। और साइटोकाइनेसिस आप जानते हैं कि सेल डिवीजन की एक प्रोसेस है, तो जो सेल डिवीजन को इनिशिएट करता है उसी को हम साइटोकिनिन बोलते हैं और नाम उसी से पड़ा है। हम जब भी कोई हार्मोन डिस्कस करते आए हैं तो हम उसके बायो असे के बारे में सबसे पहले देखते आए हैं, राइट। बायो असे का मतलब क्या? जहाँ पे हम उस हार्मोन का फंक्शन देखना चाह रहे हैं और उसी को हम टेस्ट के फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं, राइट। तो देखिए, अगर सपोज ये मेरे पास टोबैको के, टोबैको प्लांट की स्टेम है, ये उसकी नोड, इंटरनोड, बीच में यहाँ पे ना कुछ सेल्स हैं जिन्हें हम बोलते हैं pith. Pith basically central cells होते हैं। आप एनाटॉमी चैप्टर में पढ़ेंगे कि पिथ सेल्स किसे बोलते हैं या पिथ कौन सा रीजन है जहाँ पे, अ, जो कहना चाहिए जो लैटरल कंडक्शन होता है वो सारी एक्टिविटीज़ पिथ कंट्रोल करता है या पिथ रेगुलेट करता है, पिथ के थ्रू वो प्रोसेसेस होती हैं। तो पिथ जो है वो सेंट्रल रीजन है और उस सेंट्रल रीजन के सेल्स कुछ आइसोलेट किए गए थे, उन्हें एक पेट्री डिश पे रखा गया था। ये मेरे पास पेट्री डिश आ गई और इस पेट्री डिश पे मैंने उन सेल्स को प्लेस कर दिया, उन सेल्स को रख दिया। ये सेल्स जब इस पेट्री डिश पे ग्रो होने लगे, पहले तो हमने ये सेल्स रखे, इसमें फिर उसके बाद ऐड किया गया yeast extract plus coconut water. Yeast extract और कोकोनट वाटर ऐड करने के बाद हमने ये ऑब्जर्व किया कि ये जो टिश्यूज़ हैं, ये टिश्यूज़ धीरे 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 ग्रो होना शुरू करने लगे। और इसी एक्सपेरिमेंट को मिलर और मिलर और स्कूग ने परफॉर्म किया था। मिलर एंड स्कूग, इन दोनों ने इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया था और उन्होंने जब ये ऑब्जर्व किया कि यीस्ट एक्सट्रैक्ट और कोकोनट वाटर को यूज़ करने के बाद जो हमारे ये सेल्स हैं, ये सेल्स कन्वर्ट हो जाते हैं into callus. You know what callus is? It is undifferentiated mass of cell, right? It is undifferentiated mass of cell. तो ये कैलस जो है ये डिफ्रेंशिएट होना शुरू हो गया, मतलब सेल्स डेवलप होना शुरू हो गए। तो हमने ये ऑब्जर्व किया कि हो ना हो इन दोनों के अंदर कुछ ऐसे सब्सटेंसेस हैं जिनके कारण सेल की ग्रोथ प्रमोट हो रही है, और इसीलिए इसे हमने as a bio assay use किया, मतलब ये चेक करने के लिए कि साइटोकिनिन्स जो है वो ग्रोथ प्रमोट करते हैं, राइट right? इसके अलावा there was one more experiment which was conducted.
एक जो एक्सपेरिमेंट कंडक्ट हुआ था हमारे पास वो ये भी था कि एक फ्लास्क था, उस फ्लास्क के अंदर हेरिंग, हेरिंग एक फ़िश है बच्चों, इस फिश का डीएनए इस फ्लास्क में प्रेजेंट था, राइट। ये पूरा सोल्यूशन और इसका डीएनए था। अब जो साइंटिस्ट थे हमारे, वो साइंटिस्ट बेसिकली इस डीएनए को छोड़ के चले गए रात भर। यहाँ पे हेरिंग नाम की फिश का डीएनए था और ये स्पर्म से आइसोलेटेड डीएनए था। इसके अंदर उन्होंने एक लिक्विड डाला हुआ था। नेक्स्ट मॉर्निंग ये पता चला कि ये जो सेल्स हैं ये डिफ्रेंशिएट होना शुरू हो चुके थे और होना हो डिफ्रेंशिएट होना शुरू कर चुके हैं। इसका मतलब यहाँ पे जो सोल्यूशन था उसने हमारे जो सेल्स हैं उनको डिफ्रेंशिएट होने के लिए कोई ना कोई एक सूटेबल मीडियम प्रोवाइड किया है, राइट। तो हेरिंग के डीएनए से जब या हेरिंग के डीएनए का डिफ्रेंसिएशन जब हमने देखा, सॉरी सेल्स का डिफ्रेंसिएशन जब हमने देखा, तब हम ये समझ पाए कि there is a class of hormone जो सेल डिवीजन को या साइटोकाइनेसिस को इनिशिएट करती है, स्टिमुलेट करती है, I should rather से स्टिमुलेट करती है। तब जो निकाला गया यहाँ से substance that was kinetin. So kinetin जो है that was the first isolated cytokinin, right. ये ध्यान रखेंगे बच्चों, the first isolated cytokinin is nothing but kinetin. ये प्यूरिन का एक डेरिवेटिव है। प्यूरिन मतलब एडेनाइन, प्यूरिन में एडेनाइन, राइट। एडेनाइन और ग्वानाइन दो प्यूरिन्स होते हैं हमारे पास, उसमें एडेनाइन का डेरिवेटिव क्या है हमारा साइटोकिनिन, ओके। तो साइटोकिनिन हम किससे बनाएंगे, आप ये एक और टर्म याद रखेंगे कि प्रीकर्सर जो है, प्रीकर्सर क्या रहेगा, एडेनाइन। तो अगर बॉडी में एडेनाइन है तो साइटोकिनिन्स बन सकते हैं। First isolated cytokinin was kinetin. लेकिन काइनेटिन नेचुरली प्लांट्स के अंदर नहीं होता, प्लांट्स के अंदर ये जियाटिन के फॉर्म में आइसोलेट हुआ था from the maize kernels. Kernels का मतलब होता है सीड, राइट। तो जो कॉर्न कैर्नल्स हैं, जो मेज हैं, जिसे हम जी माइज बोलते हैं साइंटिफिकली, उसके अंदर से जो आइसोलेट हुआ था that was zeatin. इसीलिए हम दूसरा पॉइंट याद रखेंगे बच्चों हमारी एग्जाम के लिए, that this is the first plant cytokinin isolate, I mean the this is the first isolated plant cytokinin, right. तो अगर आपसे पूछा जाए कि ओवरऑल फर्स्ट आइसोलेटेड कौन सा था, तो आप बिल्कुल बेशक बोल सकते हैं it was kinetin. और अगर प्लांट के लिए स्पेसिफिकली पूछें तो जियाटिन मेंशन करिएगा, राइट। तो कुछ नेचुरल साइटोकिनिन लाइक सब्सटेंसेस हमने कॉर्न कैनल्स में से आइसोलेट किए थे और कोकोनट वाटर में से आइसोलेट किए थे, जिसे हमने कहा है जियाटिन। प्लांट्स के अंदर काइनेटिन नहीं होता, जियाटिन होता है। सो जियाटिन की डिस्कवरी के बाद हमने बहुत सारी अलग-अलग डिविजनल एक्टिविटीज़ देखी कि जो जियाटिन है वो सेल डिवीजन को प्रमोट करता है या साइटोकिनिन जो है वो सेल डिवीजन को प्रमोट करते हैं।
मतलब मैं बोल सकती हूँ कि ये सेल की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, right? They are responsible for the growth of cell. अब हम बहुत सारे और फंक्शंस जानते हैं, हम एक एक करके डिस्कस करेंगे सारे फंक्शंस को। जैसे सपोज ये एक प्लांट है मेरा, इस प्लांट के अंदर जब ग्रोथ की मैं बात करती हूँ तो मैं उसके फ्रूट्स की भी बात करती हूँ, मैं उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ की भी बात करती हूँ। तो यहाँ पे अगर किसी प्लांट हार्मोन को डाला गया है और उससे ये सारी चीज़ें स्टिमुलेट हो गई हैं, ग्रोथ अच्छी हो रही है, फ्रूट्स अच्छे दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब ये आपने एज अ बायो ऐसे यूज़ किया है, इसका मतलब आपका हार्मोन वो सारे काम कर सकता है। तो हमारा साइटोकिनिन ने डिवीजन इनिशिएट करके प्लांट्स की वेजिटेटिव ग्रोथ करवा दी, साथ ही साथ उसने फ्रूट्स का भी फॉर्मेशन कर दिया। इसीलिए हमने पहले ही कहा कि ये सेल डिवीजन में मदद करेगा। सेल तो कोई भी हो सकता है, सेल स्टेम का हो सकता है, लीफ का हो सकता है, फ्रूट्स भी हो सकते हैं, राइट। तो ये इस तरीके से वेजिटेटिव ग्रोथ को इम्प्रोवाइज करेगा, इंक्रीज करेगा और हम कह सकते हैं कि यहाँ पे साइटोकिनिन ने अपना रोल प्ले किया है। नेचुरली जो हमारे साइटोकिनिन्स होते हैं इन्हें हम टिश्यू कल्चर एक्सपेरिमेंट्स में यूज़ कर सकते हैं, राइट। टिश्यू कल्चर मतलब माइक्रो प्रोपगेशन। आप जानते हैं माइक्रो प्रोपगेशन का मतलब क्या है, एक छोटे से टिश्यू को लेकर हमने एक एंटायर प्लांट बना दिया, उसे हम माइक्रो प्रोपगेशन के नाम से जानते हैं। तो सपोज मैंने अगर कोई कैलस लिया है, कोई टिश्यू लिया है, तो उस कैलस की ग्रोथ को करवाने के लिए टिश्यू कल्चर पे मैं एक साइटोकिनिन यूज़ करती हूँ, which is B A P, benzyl aminopurine, benzyl aminopurine, right. This is what is artificial cytokinin, और ये हम यूज करते हैं for the growth of tissues when we are performing micro propagation और टिश्यू कल्चर, राइट। अब अगर मैं नेक्स्ट फंक्शन की तरफ, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ रादर पहले आपको लेके चलती हूँ, फिर मैं उसे फंक्शन से एसोसिएट करूंगी। इसकी लोकेशन समझिए बेटा, लोकेशन क्या आएगी इसकी, root apex, shoot apex, right. Shoot apex में auxin ज़्यादा होता है, रूट अपेक्स में साइटोकिनिन ज़्यादा होते हैं। तो मतलब मैं कह सकती हूँ कि रूट्स की ग्रोथ के लिए मुझे यहाँ पे किसकी ज़रूरत पड़ेगी, साइटोकिनिन्स की। तो आप अगर देखें तो किसी प्लांट की रूट में यहाँ पे बहुत सारा साइटोकिनिन आपको मिलेगा, मतलब you can isolate cytokinins from here. इसके अलावा ये शूट बड्स में मिलेगा, जैसे ये बड्स का फॉर्मेशन है, आपने अपाइकल डोमिनेंस पढ़ा था, है ना। तो, अ, I am so sorry, मैं इस डायग्राम को एक बार फिर से बता रही हूँ। ये बड का फॉर्मेशन ऐसा होगा और ये बड की ग्रोथ के लिए भी हमारा प्लांट कौन से हार्मोन का सिंथेसिस करेगा? Cytokinin. Consider it like this, right. ये अपाइकल डोमिनेंस के बाद लैटरल ब्रांचेस बनी, लेकिन अभी मेरा लैटरल ब्रांचेस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे बड्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है, वो बड्स मैंने यहाँ पे देखी या डेवलप की। इसके अलावा किसी भी प्लांट में छोटे-छोटे से फ्रूट्स बनाना हो तो ओवरी का राइप होना ज़रूरी है। वैसे तो ये प्रोसेस फर्टिलाइजेशन के बाद ही होगी, लेकिन अगर आप किसी भी प्लांट में इस हार्मोन का, अ, जो सिक्रीशन है वो बढ़ा दें तो फीमेल फ्लावर्स का नंबर बढ़ जाता है, राइट। अब फीमेल फ्लावर्स का नंबर बढ़ने का हमें क्या फ़ायदा है? फिर से बात उसी पॉइंट पे आई है घूमकर कि ये कमर्शियल वैल्यू बढ़ा रहा है, मार्केट वैल्यू बढ़ा रहा है। मार्केट वैल्यू मतलब ये जो हमारा प्लांट है, सपोज आप एक्स वाई जेड कोई भी प्लांट लें और उस पर बहुत सारा साइटोकिनिन स्प्रे कर दें, तो उस साइटोकिनिन के कारण क्या होगा, बहुत सारे, अ, जो फीमेल फ्लावर्स हैं वो डेवलप होंगे, और जो फीमेल फ्लावर्स डेवलप होंगे उनकी ओवरी राइप होना शुरू होगी आफ्टर फर्टिलाइजेशन और वो फ्रूट डेवलप करना शुरू कर देगी। So this is the reason why this hormone is needed for young fruits, right. Indirectly it is needed for young fruit formation. इसके अलावा हमारे प्लांट की वेजिटेटिव ग्रोथ होना है, मतलब नई लीव्स बनना है, उसके लिए ये हार्मोन ज़रूरी है। क्लोरोप्लास्ट लीव्स के अंदर बनने के लिए भी सेम हार्मोन ज़रूरी है, है ना। अब देखिए, जब भी हमारी प्लांट की लीफ ओल्ड होती है, मतलब अगर सपोज ये लीफ यंग है मेरे पास, है ना, ये धीरे धीरे बड़ी हो गई और उसके बाद ये और फर्दर बड़ी हो गई। अब लीफ कैसी हो गई है? ओल्ड। ओल्ड का मतलब यहाँ पे मैं सेनेसेंस से जोड़ सकती हूँ। लीफ ओल्ड हो गई है, सेनेसेंस वाली स्टेज पे है, तो अब इस लीफ के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है ना बेटा, उस क्लोरोप्लास्ट का स-, अ, सिंथेसिस जो है हम स्टॉप कर देंगे, बंद कर देंगे। तो आप क्लोरोफ्ले-, अ, क्लोरोप्लास्ट का सिंथेसिस स्टॉप करेंगे, मतलब इस हार्मोन का एक्शन उस टिश्यू पे कम होगा। और उल्टा ज़रा सोच के देखिए, अगर इस हार्मोन का एक्शन उस टिश्यू पे कम होगा तो क्लोरोप्लास्ट का सिंथेसिस कम होगा, और सिंथेसिस कम होगा तो लीफ जल्दी ओल्ड हो जाएगी, राइट। तो ये प्लांट जो है अगर क्लोरोप्लास्ट विड्रॉ, सॉरी ये हार्मोन जो है अगर क्लोरोप्लास्ट नहीं बनाए या विड्रॉ करना शुरू कर दे तो हमारा प्लांट एजिंग की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, राइट। इसके अलावा that induces lateral shoot growth, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई थी अपाइकल डोमिनेंस को ओवरकम करने के लिए, प्लस एडवेंटिशियस शूट फॉर्मेशन। अगर सपोज आपने टिश्यू कल्चर किया है, अगर सपोज आपने टिश्यू कल्चर के एक्सपेरिमेंट्स किए हैं या टिश्यू कल्चर के लिए आपने टिश्यूज़ को रखा हुआ है और इसमें आप साइटोकिनिन्स को सिक्रीट कर दें, रिलीज कर दें, तो they will start developing adventitious roots. हमारा जो पटेटो होता है उस पटेटो पे भी आइज होती है ऐसी, है ना, और इन आइज पे भी छोटे-छोटे से बड्स बनते हैं और उसके बाद फिर इनमें से एडवेंटिशियस रूट्स आना शुरू होती हैं। एडवेंटिशियस रूट से मेरा मतलब है रेडिकल के अलावा किसी भी भाग से अगर प्लांट की रूट बनी हुई है तो उसे हम रेडिकल बोलते हैं, सॉरी उसे हम एडवेंटिशियस रूट बोलते हैं। तो ये जो एडवेंटिशियस रूट है ये भी हमारा साइटोकिनिन बनाने में मदद करेगा। आपने ब्रायोफिलम की लीफ देखी होगी बच्चों, ब्रायोफिलम की लीफ के मार्जिन पे बहुत छोटे-छोटे से प्लांटलेट्स लग जाते हैं और उनमें भी छोटी-छोटी सी रूट्स आती हैं, वो रूट्स भी इसी से डेवलप होती हैं, right. So it helps in adventitious root and shoot formation also, remember that also, shoot formation as well. Root में तो एक हमें प्रपोर्शन चाहिए, अ, auxin और साइटोकिनिन का। स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो साइटोकिनिन शूट फॉर्मेशन करेगा, right, remember that. It helps in overcoming apical dominance. कैसे? अपाइकल डोमिनेंस मतलब जो कि auxin करवाता था, so it is antagonistic to auxin in terms of apical dominance. वो auxin जो है अपाइकल डोमिनेंस करवाता था और ये साइटोकिनिन लैटरल शूट्स का डेवलपमेंट करवाता है या बड्स का फॉर्मेशन करवाता है। So it helps in overcoming apical dominance in the plant, right. Let us talk about the next point. जैसा कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि ये क्लोरोप्लास्ट को, क्लोरोप्लास्ट को बनाने में मदद करता है, तो डेफिनेटली क्लोरोप्लास्ट जब होगा तो फूड का सिंथेसिस होगा ही होगा, और फूड का सिंथेसिस जब होगा तब फूड की अवेलेबिलिटी होगी, और इस अवेलेबिलिटी के लिए आपकी लीफ को क्या करना पड़ेगा, इसे मोबिलाइज करवाना पड़ेगा। मोबिलाइज से मेरा मतलब है इस फूड को जो बनाया है इसे हम ट्रांसपोर्ट करेंगे। तो अगर लीफ यंग होगी तो फूड बनाएगी और ट्रांसपोर्ट करेगी, और अगर लीफ ओल्ड होगी तो फूड को नहीं बनाएगी क्योंकि क्लोरोप्लास्ट एक्टिव नहीं है और फूड का मोबिलाइजेशन भी नहीं होगा। तो ये बात अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिए कि अगर आपको फूड को मोबिलाइज करवाना है, मूव करवाना है, तो इसके लिए लीफ का यंग होना ज़रूरी है। और लीफ यंग किसके इन्फ्लुएंस में रहेगी? साइटोकिनिन्स के, राइट। तो साइटोकिनिन्स जो है they help in mobilisation of nutrients.
This is how it is diagrammatically represented, है ना। और भी दूसरे फंक्शंस हैं, बट then ये साइटोकिनिन्स हमें क्या मदद करके दे रहे हैं, कुछ स्पेसिफिक प्लांट ऑर्गन्स की ग्रोथ, विड्रॉइंग प्लांट न्यूट्रिएंट्स और उसके बाद circulating it in the entire plant, right. Let us talk about the next hormone which is the gaseous hormone. अब तक हमने जितने हार्मोन पढ़े ये हम, अ, लिक्विड फॉर्म में, सॉरी, हम हमारे, या you can call it as liquid और may be oily liquid form में हम इन्हें आइसोलेट कर सकते हैं, but this hormone is isolated in the form of gas. इसका भी एक लिक्विड फॉर्म है जो मैं आपको बताऊंगी। So next hormone is ethylene which is the gaseous hormone. ये पॉइंट आपको इसके बारे में ध्यान रखना है स्पेसिफिकली। इथाइलिन का प्रीकर्सर याद रखेंगे बेटा, इथाइलिन का precursor is methionine. So methionine amino acid है, है ना, methionine is an amino acid. ये अमीनो एसिड की मदद से आप इथिलीन बना सकते हैं, इथिलीन या इथाइलिन और इथीन, what ever you से। अब ये जो हार्मोन है हमारा, ये हार्मोन हमारे प्लांट्स के अंदर वहाँ पे दिखेगा जिन प्लांट्स के अंदर सेनेसेंस मतलब एजिंग की प्रोसेस दिखाई दे रही है या राइपनिंग की प्रोसेस दिखाई दे रही है। ज़रा समझ के लीजिए, राइपनिंग का मतलब क्या है, जैसे आपने एक मैंगो देखा है तो मैंगो जब तक राइप नहीं हुआ है तब तक वो मैंगो कैसा है, खट्टा है, राइट। और जैसे ही वो राइप होना शुरू होता है उसके अंदर का एसिड कन्वर्ट होना चा-, शुरू हो जाता है किसमें, शुगर में। तो राइपन्ड फ्रूट्स जो हैं वो स्वीट इन टेस्ट होते हैं और जो अनराइपन्ड फ्रूट्स हैं वो सार इन टेस्ट होते हैं, खट्टे होते हैं, इजंट it. तो हम जब फ्रूट्स को राइप करवाना चाहते हैं तो हम उसके ऊपर इथाइलिन का कॉन्सेंट्रेशन, अ, कंपैरेटिवली बढ़ा देते हैं, या यूँ कहिए प्लांट जो है वो खुद इथाइलिन बनाना शुरू कर देता है। सो this hormone, और you can say that concentration of this hormone will be more where you have, uh, more of ripening processes, right. इसका एक बायो एसे भी है बेटा, बायो एसे एनसीईआरटी में कहीं है नहीं, लेकिन फिर भी आपको बता रही हूँ, सिर्फ समझ के लीजिए, अ, लर्न भी करने की ज़रूरत नहीं है। जर्मनी में जो स्ट्रीट लैम्प्स होते थे ना, उन स्ट्रीट लैम्प्स को लाइट, लाइट अप करने के लिए, जलाने के लिए वहाँ पे, अ, एक गैस का यूज़ करते थे। वो गैस क्या करती थी, जब रात को सारे लैम्प्स ऑन होते थे ना, वो गैस आसपास डिफ्यूज़ होती थी और वहाँ जितने भी पेड़ लगे हुए होते थे उनकी पत्तियाँ मुरझा जाती थी। हमने बाद में ये ऑब्जर्व किया कि ये जो लीव्स हैं, ये जो सेनेसेंस शो कर रही हैं लीफ, ये एक गैशियस, अ, सब्सटेंस के कारण कर रही हैं जो कि स्ट्रीट लैम्प से रिलीज होकर बाहर आ रहा है, और वो गैशियस सब्सटेंस और कुछ नहीं था, मेरा इथाइलिन था। सो इथाइलिन गैस प्लांट्स के ऊपर सेनेसेंस कॉज करती है, ये हमें यहाँ से पता चला। साइटोकिनिन प्लांट को यंग रखने में मदद करता है। किसी लीफ पे अगर आप साइटोकिनिन स्प्रे कर दें तो लीफ यंग रहेगी क्योंकि उसका क्लोरोप्लास्ट इंटैक्ट रहेगा। लेकिन अगर किसी प्लांट के ऊपर इथाइलिन का नंबर कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, मतलब वो प्लांट जो है वो अब फोटोसिंथेसिस या वो लीफ जो है अब फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगी। तो इथाइलिन आपको कहाँ कहाँ मिलेगा या इसके जो इन्फ्लुएंसेस हैं प्लांट्स पे वो कहाँ कहाँ होंगे? तो जैसे सपोज ये आपके पास एक सीड है, इसे हम ट्रिपल एसे के नाम से भी जान सकते हैं बेटा। जो एक्चुअल बायो एसे हुआ था ना, उसे हम ट्रिपल एसे भी बोलते हैं इथाइलिन के केस में। ये इसका फंक्शन भी है, मैंने पहले ही बताया आपको। एसे जो है वो हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि हम प्रूव करना चाहते हैं कि इस हार्मोन की एक्शन ये है और यही ऐसे इनके फंक्शंस भी हैं बेसिकली, है ना। तो ट्रिपल ऐसे पता है क्या था, ये सीड है आपका, इस सीड से प्लूम्यूल निकला है। तो अब इस प्लूम्यूल की जो या इस सीडलिंग की जो एक्सेस है, उस एक्सेस को, उस एक्सेस से वेट, उस एक्सेस की हॉरिजॉन्टल ग्रोथ करवाना, मतलब ऐसी ग्रोथ करवाना, ये एक काम था। इसी सीडलिंग से एक हुक डेवलप हुआ है, ऐसी ग्रोथ होना, ये एक फंक्शन था। इसी सीडलिंग पे हॉरिजॉन्टल जो प्लूम्यूल है उसकी एक्सेस जो है वो पहले के कंपैरिजन में ज़्यादा वाइड हो गई है, ये तीसरा फंक्शन है। तो तीनों फंक्शन सीडलिंग से एसोसिएटेड हो गए ना, एंड वेरी क्लियरली विजिबल। तो इथाइलिन का फंक्शन अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इन सारे प्रॉपर्टीज़ को इस सीडलिंग पे टेस्ट कर लें, और जब आपको ये तीनों चेंजेस दिखाई देने लग जाएंगे, इसे हम बोलते हैं एक्सेस। तो ये जो एक्सेस है, ये एक्सेस बनने लग गई, this is apical hook, hook like structure है ना, तो इसे हम अपाइकल हुक बोलते हैं। ये हॉरिजॉन्टल ग्रोथ हो गई। तो इस तरीके के तीनों फंक्शंस होना इंडिकेट करता है कि यहाँ पे जो हमारा इथाइलिन है that is playing role, ये एक्सेस का स्वेलिंग है। Okay, so these are the bioassays as well as functions. ये सेनेसेंस और एब्सिशन प्रमोट करता है। Senescence as I mention ageing की प्रोसेस है, एब्सिशन का मतलब फॉल होना होता है। इसके अलावा ये फ्रूट राइपनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। स्पेशली आप देखें तो टमेटो और एप्पल, ये ऐसे फ्रूट्स हैं, इन्हें आप पास पास में रख देंगे तो ये राइप होना शुरू हो जाएंगे, पकना शुरू हो जाते हैं। It is all because of ethylene. Even ethylene का एक फंक्शन और है कि ये जो, अ, शेल है उस शेल को बहुत पतला कर देता है। तो जैसे आपने कैश्यू में, काजू में देखा हो, कॉटन में देखा हो, तो थिनिंग ऑफ शेल भी कर देता है। So these are few functions. Flowering भी प्रमोट करता है कुछ प्लांट्स में। इसके अलावा अगर आप बहुत सारे मैंगोज़ को एक दूसरे के आसपास रख देंगे और अगर ये मान लीजिए पक रहे हैं, है ना, they are in their ripening stage, They are in their ripening stage, this is stage है ना, कंसिडर्ड टू बी स्टेज। ये पता है क्या करेंगे बेटा, इनका रेस्पिरेशन का रेट जब ये पक रहे होते हैं तो इनका रेस्पिरेशन का रेट जो है वो बहुत हाई हो जाता है, और इनका रेस्पिरेशन का रेट हाई होना मतलब they will release more of C O two. और आपको पता है कि जो भी रेस्पिरेशन करता है उसकी बॉडी में से हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होती है, इजंट it? मतलब बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा वार्म होती रहती है। तो इमेजिन करिए बेटा, अगर बहुत सारे फलों को आपने पास पास में रखा है और वो गैसेस को रिलीज़ करते जा रहे हैं तो उससे आसपास कितनी ज़्यादा हीट डेवलप हो जाएगी, वार्मथ डेवलप हो जाएगी। बस यही हमारे ये हार्मोन करते हैं। इथाइलिन क्या करता है, रेस्पिरेशन का रेट इंक्रीज करता है, उससे आसपास हीट डेवलप होती है और उसी को हम क्लाइमेक्टिक रेस्पिरेशन भी बोलते हैं। We call it as climacteric और क्लाइमेक्टिक रेस्पिरेशन। ये सीड और बड की डॉर्मेंसी मतलब इनएक्टिव स्टेज को ब्रेक करेगा। तो जब ये बड की इनएक्टिव स्टेज को ब्रेक करता है बेटा, तो बड क्या करेगी, ब्लूम हो जाएगी, bloom into flower, into flower, है ना। और अगर ये सीड की डॉर्मेंसी, डॉर्मेंसी का मतलब होता है इनएक्टिव स्टेज, है ना, बहुत लंबे समय तक सुस्त पड़े रहना, कोई काम नहीं करना, उसे हम बोलते हैं इनएक्टिव स्टेज। तो ये सीड की डॉर्मेंसी ब्रेक करेगा तो हमारा सीड क्या हो जाएगा बेटा, जर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। पटेटो ट्यूबर में भी ये वो छोटे-छोटे से जो आए हमने अभी डिस्कस किए थे उनके डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। ये आइज हैं, यहाँ पे ये छोटे-छोटे से बड्स फॉर्म, फॉर्म होना शुरू हो जाते हैं and this is what is called as sprouting of potato, right. So these are few functions. उसके अलावा अब ये देखिएगा, सपोज ये पैडी फील्ड है, इसमें ये चावल का पौधा लगा है, है ना। अब ये पानी में है, जो अगर आपने इथाइलिन इसके ऊपर डालना शुरू कर दिया तो जो नीचे की नोड है ना, वो नीचे की नोड थोड़ी ज़्यादा ग्रो होना शुरू हो जाती है और ऊपर बढ़ना शुरू होती है, ठीक है। इससे क्या होता है, प्लांट जो है ना वो नीचे वाली नोड लंबी होने से प्लांट जो है वो सरफेस पे आता है। अभी एक्वेटिक प्लांट तो है नहीं, ये एक्चुअली कैसा प्लांट है जिसको थोड़ा पानी चाहिए भी और नहीं भी चाहिए, थोड़ा डूबा हुआ होना चाहिए। तो इसका जब नोड इसे ऊपर पुश कर देता है ना, तो ये ऊपर आ जाएगा सरफेस पे, और इवन इस नोड से निकलने वाली लीफ भी क्या आ जाएँगी, सरफेस पे आ जाएँगी। तो ये इसे ज़िंदा रहने में मदद करेगा, इसलिए हमने मेंशन क्या किया, it helps leaves and upper parts of the shoot to remain above the water so that it will help in surviving, right. I hope this is clear. कुछ भी रटिए मत, जितने पॉइंट्स लिखे हम सारे पॉइंट्स का जस्टिफिकेशन के साथ ही समझना कर रहे हैं, तो कॉन्सेप्ट्स दिमाग में बिठा लीजिए कि अगर ये नोड की लेंथ बढ़ा रहा है तो क्यों बढ़ा रहा है, ये क्यों समझ में आ गया तो फंक्शंस आपको सारे ऐसे ही याद हो जाने हैं, कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा।
So it helps in root growth, as we already discussed, root growth और रूट हेयर का फॉर्मेशन। तो ये रूट है, इसकी ग्रोथ हो गई और इसके हेयर्स अगर डेवलप हो गए तो ये हेयर क्या करेंगे, स्प्रेड होंगे हर जगह। और जब ये हेयर हर जगह स्प्रेड हो रहे हैं तो definitely they will help in absorption, more absorption in fact, more absorption of nutrients, sorry it is N, consider it to be N, more absorption of nutrients and water, right? So this is how it increases absorptive surface area. भाई जितना ज़्यादा absorptive surface area होगा ना, उतना ज़्यादा चीज़ें आपके प्लांट को मिल पाएंगी, अवेलेबल हो पाएंगी। So it increases absorptive surface area. इसके अलावा as I mention it increases, uh, flowering in, uh, pineapples. तो अगर फ्लावरिंग पाइनएप्पल्स में इंक्रीज हो गई तो डेफिनेटली फ्रूट भी जो है वो बहुत जल्दी डेवलप होना शुरू हो जाएगा, बनना शुरू हो जाएगा। Flowering in mangoes, even ripening in mangoes. उसके अलावा इस, अ, ग्रोथ प्रमोटर का या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का, सॉरी, इस plant growth, it is not a growth promoter, I am so sorry, it's a plant growth regulator. तो इस प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का वाइडली यूज हम कमर्शियली इंपॉर्टेंट प्लांट्स को ऑब्टेन करने के लिए करते हैं, फॉर एग्जाम्पल पाइनएप्पल, राइट। फिर मैं आपको और चीज़ बताती हूँ, अगर आपको इसे कमर्शियली यूज़ ही करना है तो देखो फील्ड्स में आप, ये आपका पौधा है, प्लांट है, इसके ऊपर आपने जैसे ही इथाइलिन रिलीज़ किया, ठीक है, इस प्लांट का अगर ये गैशियस फॉर्म में है, आप जैसे ही स्प्रे करेंगे ये फिर वेपोराइज होकर इधर उधर भाग जाएगा। तो मैं डायरेक्टली तो इथाइलिन को इस तरीके से ये, नहीं यूज़ कर सकती, तो मेरे लिए वेस्ट हो जाएगा। मैंने क्या किया, मैंने इसे इसके लिक्विड वर्जन में, इसके एक लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, जिसे मैं बोल रही हूँ इथेफोन, राइट। तो इथेफोन क्या है बेटा, इथेफोन बेसिकली इस हार्मोन का लिक्विड वर्जन है। अब आप इस लिक्विड वर्जन को इस प्लांट के साथ रिएक्ट करवाएं, डालें, इंट्रोड्यूस करें, तो definitely your plant will start showing response. तो गैशियस फॉर्म में नहीं यूज़ करना चाहते हैं, go for using liquid version of it, liquid form use कीजिए, मतलब एक्वस सोल्यूशन यूज़ करें आपका, which will be readily absorbed, है ना, एंड स्लो टू डिफ्यूज। अभी बहुत अच्छी चीज़ है, ये प्लांट अब्जॉर्ब तो बहुत जल्दी कर लेगा, लेकिन डिफ्यूज मतलब बाहर की तरफ वेस्ट होना, अ, जो है that would be very slow. आपने अब्जॉर्ब कर लिया, अब्जॉर्ब कर लिया तो अंदर चला गया, अंदर जाएगा तो बॉडी के अंदर एक्शन करना शुरू करेगा, फंक्शन प्ले करना शुरू करेगा। लेकिन अगर ये डिफ्यूज़ होना, तेज़ी से डिफ्यूज़ होना शुरू कर देता तो क्या होता, आपने जितना इथाइलिन यूज़ किया सब वेस्ट हो जाता, हार्डली प्लांट कुछ हिस्सा ले पाता और बचा हुआ पूरा वेस्ट हो जाता। हमने क्या किया, इसे एक लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब जब आपने इसे लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, your plant will absorb it completely, right, and it is going to get diffuse very slowly.
So this will be an added advantage to the farmer, right. वैसे फार्मर्स नहीं यूज़ करते इसे, इसे यूज़ हॉर्टिकल्चरिस्ट करते हैं या साइंटिस्ट ही यूज़ करते हैं डायरेक्टली, राइट। हम नेक्स्ट फंक्शन की तरफ बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट फंक्शन है वो फ्रूट वॉल की थिनिंग का है। तो पहला फंक्शन तो हमने राइपनिंग देखा कि अगर इथाइलिन हमारे फ्रूट्स के ऊपर हम स्प्रे करना शुरू करें तो फ्रूट्स जो है वो पकना शुरू हो जाएंगे, शुगर कन्वर्ट होना शुरू, सॉरी एसिड कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा शुगर में। लेकिन इसके अलावा ये, अ, जो है कुछ फ्रूट्स की थिनिंग करवाता है। As I mention, thinning of fruits of cotton, cherry and walnut. तो कॉटन, चेरी और वॉलनट के अंदर ये जो फ्रूट की लेयर है, सॉरी फ्रूट की जो थिनिंग है वो करवाता है और फ्लावर्स का एब्सिशन मतलब फ्लावर्स का गिरना प्रमोट करवाता है। और इसीलिए हम कहते हैं that it, it is a negative hormone, क्योंकि ये क्या करता है, जो ऑलरेडी ब्लूम फ्लावर है उनको गिरा देगा प्लांट के अंदर। फीमेल फ्लावर्स का नंबर क्यूक्यूम्बर्स में इंक्रीज करता है और जितना ज़्यादा फीमेल फ्लावर्स का नंबर ये क्यूक्यूम्बर में इंक्रीज करेगा उतने ही फ्रूट्स बनेंगे और उतनी ही कमर्शियल वैल्यू आपको मिलेगी। So this is how it looks like. ये कंट्रोल है, कंट्रोल का मतलब जहाँ आपने इथाइलिन नहीं यूज़ किया है वहाँ पे फ्रूट की शेल्स देखिए कड़क हैं, कड़क दिख तो नहीं रही होंगी लेकिन they are, they are, uh, quite tough plus they are green. पर जहाँ पे इथाइलिन यूज़ किया है वहाँ पे it started turning yellow और धीरे धीरे वो सॉफ्ट हो जाती है। So this is what is the effect of ethylene. तो इथिलीन एब्सिशन भी करेगा, ली-, फ्लावर्स का, लीफ का एब्सिशन करेगा, फ्रूट्स का राइपनिंग करेगा और इसके अलावा, अ, जो कहना चाहिए जो रेस्पिरेटरी रेट है हमारे सीड्स में, हमारे फ्रूट्स में, not seeds, fruits में, वो रेस्पिरेटरी रेट भी इंक्रीज करेगा। So all these are the functions of ethylene. हम एक लास्ट फाइटो हार्मोन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं which is basically abscisic acid, also called as A B A. ये एसिडिक नेचर का हार्मोन है जिसे नाइनटीन सिक्सटीज़ में डिस्कवर किया गया था और इसे डिस्कवर जब किया गया था तो कुछ अलग-अलग जगह पे इसके अलग-अलग नाम थे, जैसे इनहिबिटर बी नाम एक था, एब्से-, एब्सिशन टू दूसरा नाम था and the another name was dormin. ऐसे तीन अलग-अलग नामों से इस हार्मोन को रिकॉग्नाइज किया गया था अलग-अलग साइंटिस्ट के थ्रू, लेकिन later on it was identified कि ये और कुछ नहीं है, this is just abscisic acid only. इनका सबका केमिकल नेचर एक ही मिला और जब सबका केमिकल नेचर हमें एक मिला तो हमने एक कॉमन नाम रख दिया which is called as abscisic acid. ये हार्मोन हमारे प्लांट को किसी स्ट्रेसफुल कंडीशन से बचाने के लिए यूज़ में आने वाला हार्मोन है। स्ट्रेसफुल कंडीशन हो सकता है प्लांट के लिए ड्रॉट हो, सलानिटी हो, ह्यूमिडिटी का लेवल चेंज हो गया हो, लाइट की इंटेंसिटी कम या ज़्यादा हो, तो इन सभी केसेस में हमारा जो प्लांट है वो बहुत इफ़ेक्टिवली फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता। ऐसे केस में जब वेदर जो है वो फेवरेबल नहीं है तो प्लांट के अंदर स्टोमेटा का क्लोज होना ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि अगर स्टोमेटा क्लोज हो जाएंगे तो ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस जो है वो स्टॉप होगी, है ना बच्चों। और ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस स्टॉप होगी तो प्लांट जो है वो वाटर को कंजर्व करके रख पाएगा। तो बेसिकली हमारा ये जो हार्मोन है ये हमारे प्लांट के अंदर मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने के लिए यूज़ होता है, सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करता है जब स्ट्रेसफुल कंडीशन है। इसके अलावा ये स्टोमेटा को भी क्लोज करता है सो that हमारा जो स्टोमेटा का क्लोज होना हो जाएगा तो हमारा प्लांट किसी भी स्ट्रेसफुल कंडीशन को अवॉइड कर जाएगा। बाहर अगर टेम्परेचर ज़्यादा भी हुआ तो हमारा प्लांट ट्रांसपिरेशन नहीं करेगा, क्योंकि हमारे प्लांट के पास वाटर की कमी थी, इसलिए स्टोमेटा को क्लोज करना ज़रूरी था। और क्योंकि ये स्ट्रेस कंडीशन में सिक्रीट होने वाला हार्मोन है, we call it as stress hormone. This is the common concept, this is the common name we give it to abscisic acid. Abscisic acid हमारे प्लांट के अंदर सीड डेवलपमेंट पे काम करता है, सीड के डेवलपमेंट को स्टॉप कर देगा तब तक के लिए जब तक कंडीशंस फेवरेबल नहीं हो जाती। सीड का मैचुरेशन भी स्टॉप हो जाएगा और सीड की डॉर्मेंसी प्रोलॉन्ग हो जाएगी। मतलब सीड जो है वो लंबे समय तक इनएक्टिव स्टेज में चला जाएगा क्योंकि एब्सिसिक एसिड का सिक्रीशन उसके ऊपर होने लगा है। So it induces dormancy, right, during all unfavourable condition, so that जो, uh, डेसिकेशन की प्रॉब्लम है वो स्टॉप हो जाए। देखिए बेटा, एब्सिशन कब हम करवाते हैं किसी भी लीफ में? लीफ में एब्सिशन होने के पहले एक लेयर बनती है which is called as abscission layer, जो कि सपोज यहाँ पे बन गई। तो इस लीफ में वो एब्सिशन लेयर बनने से अब क्या होगा, लीफ के अंदर जो फ्री फ्लो ऑफ सब्सटेंसेस थे, सब्सटेंसेस का जो माइग्रेशन था वो इस एब्सिशन लेयर के कारण ब्लॉक हो जाएगा। This abscission layer is nothing but it is made up of suberin, right, it is made up of suberin. तो सुबेरिन से बनी हुई ये एब्सिशन लेयर सारी चीज़ों के पैसेज को ब्लॉक कर देगी लीफ में और धीरे-धीरे हमारी लीफ जो है वो मरना शुरू हो जाएगी। So this is how, uh, it promotes leaf fall under unfavourable condition. अगर कंडीशंस फेवर में नहीं है तो प्लांट की जो लीव्स हैं वो ग्रेजुअली क्या होती जाएंगी, गिरती जाएंगी, फॉल होती जाएंगी।